परम पुजनिये स्वामी जी, भारत स्वाविमान के सभी सम्मानिये बहनों भाईयों, आज मैं आपसे एक बहुत गंभीर विशे पर बात करने जा रहा हूँ, और वो विशे है अंतर राश्ट्रिय संधियों के मकड़ जाल में फसा हुआ भारत। भारत को पिछले कई वर्षों में सबसे जादा अगर अपमान सहन करना पड़ा है, जिल्लत जेलनी पड़ी है, आर्थिक नुकसान उठाना पड़ा है, राजनेतिक नुकसान उठाना पड़ा है, सांस्कृतिक सामाजिक नुकसान उठाना पड़ा है, तो सबसे जादा इन अं अंतर राश्विय संदियों के एक मकड़ जाल में फसकर हम अपनी पूरी आजादी गमा चुके हैं, अपनी स्वाधीनिता हम खो चुके हैं, अपना स्वराज, अपना तंत्र, सब कुछ लुटा चुके हैं। अगर इतिहास में बात करूँ, तो सबसे पहली अंतर राश्विय संदी भारत ने जो की थी, वो अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी के साथ थी, जिसके दस्तावे जो पलब्द हैं, जिने हम पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं। वैसे तो कहा ये जाता है कि इस्ट इंडिया कंपनी के पहले भी भारत देश ने दुनिया के दूसरे देशों के साथ संधियां की हैं, जैसे एक बार हमारे देश में एक विदेशी आया था जिसका नाम था सिकंदर, और भारत में उसका युद्ध हुआ था, एक मचक्रवर ती समराठ था पुरू, जिसको अंग्रेजों ने नाम दे दिया पोरस, उसके साथ सिकंदर का युद्ध हुआ था, और आप सभी जानते हैं कि सिकंदर की उसमें पराजे हुई थी और भारत उसमें विजई हुआ था, और सिकंदर को पराजित होकर भारत से लोटना पड़ उस समय सिकंदर ने एक संधी की थी भारत के चक्रवर्ती समराट पूरू के साथ और संधी क्या थी? संधी ये थी कि दूसरी बार कभी भी सिकंदर भारत पर हमला करने के लिए नहीं आएगा इसके बदले में चक्रवर्ती समराठ पूरू ने सिकंदर को माफ कर दिया था वरना इस्थिती ये थी कि चक्रवर्ती समराठ पूरू चाहता तो सिकंदर की गर्दन काट सकता था क्योंकि सिकंदर पराजित होकर उसके चरणों में बैठा हुआ था सिकंदर की पूरी सेना पराजित हुई थी सिकंदर का एहंकार पराजित हुआ था भारत में आने के पहले सिकंदर के बारे में ये कहा जाता है कि दुनिया का कोई भी देश उसको हरा नहीं पाया था सिकंदर जिस देश में भी गया वहां उसको विजय मिली थी पहला देश भारत था जहां पर आकर सिकंदर पराजित हुआ था और सिकंदर ने इस पराजे को जब स्वीकार किया तो महरजा पुरू से उसने एक विंती की थी कि मेरी जान बक्ष दी जाए, मुझे जिंदा छोड़ दिया जाए च्छमा कर दिया जाए, माफ कर दिया जाए बदले में सिकंदर ने वाइदा किया था कि वो भारत में दुबारा कभी नहीं आएगा इस तरफ का मुझ कभी नहीं उठाएगा भारत देश की सुतंतरता को, भारत देश की सारव भामतो को भारत देश की संप्रवता को कभी भी नुकसान नहीं पहुँचाएगा ये एक संदी हुई थी सिकंदर और पुरू के बीच में और उस संदी के बाद सिकंदर यहां से वापस गया था लेकिन दुरभा किसे रास्ते में उसकी म्रत्ती हो गई थी संप्राट पुरू ने तो नहीं मारा लेकिन भगवान ने उसको मार डाला था वो वापस यहां से जिंदा नहीं गया था उसकी लाश वापस गई थी ये इतिहास में हम पढ़ते हैं सुनते हैं लेकिन बस दुरभा की इस बात का है कि इस संदी के कागजपत्र देखने को नहीं मिलते प्रमान देखने को नहीं मिलते पूर वितिहास में बहुत सारी ऐसी संदियां हैं जिनके प्रमान देखने को नहीं मिलते ऐसे ही एक और विदेशी हमला हमारे देश पर हुआ था हूनों का और एक विदेशी हमला हुआ था शकों का इन दोनों विदेशी हमलों में भी भारत जीता था शकों की पराजे हुई थी हूनों की पराजे हुई थी और उस पराजे के बाद शक और हूनों ने भी भारत के राजाओं से संदियां की थी और उस संदियों में यही था कि वो दुबारा भारत पर हमला नहीं करेंगे दुबारा भारत में नहीं आएंगे और उस तरह से वो भी वापस गए थे यहां से तो पूर वितिहास में हम अगर देखें तो ऐसी कई संदियां हुई है जब विदेशी आये भारत पर हमला किया वो हारे पराजित हुए और उनकी जान छोड़ दी जाए उनको छमा कर दिया जाए इस आधार पर उन्होंने भारत के राजाओं से संदियां की और वो संदियां इतिहास की पुस्तकों में धर्ज हैं लेकिन जैसा मैंने कहा कि इन संदियों के बारे में अगर हम और आप ये देखने की कोशिश करें कि किन शब्दों में वो शंदियां की गई थी किस आधार पर लिखा गया था वो प्रमान उपलब्द नहीं है तो इसलिए मैंने कहा कि सबसे पहली संदि जो भारत में विदेशों से हुई या विदेशियों से हुई जिसके प्रमान उपलब्द है जिसको आप भी देख सकते हैं मैं भी देख सकता हूँ जिसके प्रमान अभी बहुत जादा पुराने नहीं है वो संदि लगबग 400 वर्ष पहले की संदि थी जब इस इंडिया कंपनी के साथ भारत के समराट जहांगीर ने संदि की थी और ये संदि 1615 में हुई थी और इस संदि का मूल विंदू ये था कि चक्रवरती समराट जो जहांगीर है जिसकी बहुत बड़ी सल्तनत थी इस देश में हजारों लाखों गाउं तक जिसकी मिलकियत थी इस देश में वो अंग्रेजी इस इंडिया कंपनी के साथ संदि कर रहा है इस बात के लिए कि अंग्रेजी इस इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने की अनुमती दे दी जाए और उस अंग्रेजी इस्ट इंडिया कमपनी को अपना व्यापार करने के लिए कुछ इस्थान की जरूरत है तो वेस्थान उसको दे दिया जाए और अंग्रेजी इस्ट इंडिया कमपनी को व्यापार की सुरक्षा के लिए कुछ सेना रखने की जरूरत है तो उनको सेना रखने की अनुमती दे दी जाए और इस्ट इंडिया कमपनी को कुछ गोदाम बनाने की अनुमती दे दी जाए ये चार बिंदूओं पर संधी हुई थी संधी करने वाले भारत की तरफ से जो व्यक्ती थे वो जहांगीर और संधी करने वाला अंग्रेज जो भारत में आया था उसका नाम था टॉमस रो अंग्रेज उसको टॉमस रो भी कहते हैं थॉमस रो भी कहते हैं दोनों उच्चारण उसके नाम के हैं तो थॉमस रो पहला अंग्रेज इस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से भारत में आकर संधी करके गया वो लिखित संधी हुई उस संधी के प्रमान उपलब्द है दस्तावेज उपलब्द है भारत में भी वो दस्तावेज हैं यहां दिल्ली में अबिलेखा गार करके एक बड़ी संस्था है जिसको अंग्रेजी में हम सब आर्काइव्स कहते हैं नैशनल आर्काइव्स के पुराने जो दस्तावेजों का सेक्शन है वहाँ पर ये रखा हुआ है अंग्रेजों की जो पर्लेमिंट की लाईबریरी है अंग्रेजों की जो संसद है House of Commons, House of Lords उनकी लाईबریरी में भी ये दस्तावेज रखा हुआ है और अंग्रेजों की एक बहुत बड़ी संस्ता है जिसको वो British Library कहते हैं लंदन में जिनका मुख्य कारियाल है, वहाँ पर भी इसका दस्तावेज रखा हुआ है, तीन जगे इस संधी का दस्तावेज रखा हुआ है, तो ये पहली लिखित संधी हुई भारत की विदेशियों के साथ, जो आज भी प्रमान के रूप में उपलब्द है, इस संधी से ही हम फस गए विदेशियों के मकड़ जाल में, संधी में जहांगीर ने सूरत नाम का एक छोटा सा इलाका, जो अभी तो बहुत बड़ा जिला है, एक जमाने का वो छोटा सा ही छेत्र था, लेकिन बहुत बड़ा व्यापारी केंद्र था, बहुत पैसे वाला एक छेत्र माना लिया था, कुछ सेना रखने के लिए एक छोटा सा किला बना लिया था, जो किला इस्ट इंडिया कंपनी ने सबसे पहले सूरत में बनाया, वो अभी भी मौजूद है, वो सुरक्षित है, आप मेंसे कभी भी किसी भाई बहन को सूरत जाने का मौका मिले, तो आप उसे भारत की भूमी पर विदेशियों की पहली फैक्टरी, भारत की भूमी पर विदेशियों का पहला गोदाम, और भारत की भूमी पर विदेशी सैनिकों के रहने के लिए आवास की व्यवस्था पहली बार इस 1615 की संधी में ही हुई थी, जिसमें जहांगीर ने अनुमती दी किसी ने दो राजी दिये, किसी ने तीन दिये, किसी ने पाँच दिये, किसी ने दस दिये, बहुत सारे राजा इस देश में अंग्रेजों के साथ संधी करते ही चले गए, और धीरे धीरे उस मकड़ जाल में फस्ते ही चले गए, अगर कुल मिलाकर आप मुझे पूछेंगे, कि अंग्रेजी इस्ट इंडिया कमपनी ने पहली संदी तो जहांगीर से की थी कुल मिलाकर कितनी संदिया की तो इस्ट इंडिया कमपनी ने भारत में 1615 से लेकर और 1857 के पहले स्वाधीनिता संग्राम तक 565 संदिया की थी और ये पाँच सो पैंसेट संदियां भारत के अलग अलग राजाओं के साथ हुई थी कुछ संदियां राजस्थान के राजाओं के साथ कुछ संदियां गुजरात के राजाओं के साथ कुछ संदियां मद्ध भारत के राजाओं के साथ कुछ संदियां दक्षन भारत के राजाओं के साथ अलग अलग भारत में जो छेतर होते थे वहां के राजाओं के साथ ये कुल मिलाकर 565 संदियां अंग्रेजों ने की थी इस संदियों में क्या कहा जाता था आप इन संदियों के दस्तावेजों को पढ़ेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको एक बात लगेगी जो मजाख है सबसे करूर मजाख है वो ये कि संदियों का जो शीरशक होता था वो लिखा जाता था दोस्ती के लिए संदी मित्रता के लिए संदी अंग्रेजी में उसको कहा जाता था ट्रीटी फॉर फ्रेंच मित्रता की संदी, दोस्ती की संदी ऐसे करके उसका शीरशक होता था और उसमें अंदर जो लिखा जाता था, वो बिलकुल शत्रुता की बाते होती थी, शीरशक होता है मित्रता की संदी, और अंदर क्या लिखा जाता है, एक उधारन से बताता हूँ, अंग्रेजों ने भारत के एक राजा के साथ संदी की, जिनका नाम था श्री गंगाधर ये श्री गंगाधर राओ जासी के राजा हुआ करते थे, जासी उस जमाने में एक राज्जी हुआ करता था, इस समय जासी भारत का एक जिला है, लेकिन अंग्रेजों के समय में ये एक राज्जी के बराबर का होता था, आप अगर ये कल्पना करना चाहें तो ऐसे कर सकते हैं कि भारत में आज जितने بھی जिले आपको लगते हैं दिखाई देते हैं जिनको आप जानते समझते हैं ये लगबग सब राजी के मुकाबले के हुआ करते थे अंगरेजों के जमाने में तो घांसी एक राजी हुआ करता था जिसके राजा थे गंगाधर राओ उन्होंने अंग्रेजों से दोस्ती की एक संधी की या अंग्रेजों ने उनसे दोस्ती की एक संधी की उस संधी में कहा गया कि गंगाधर राओ और अंग्रेज आपस में दोस्त रहेंगे गंगाधर राओ का राज्य और अंग्रेजों की आपस में मित्रता रहेगी और ये मित्रता जितने दिन चलेगी उतने दिन चलेगी ऐसी अच्छी अच्छी बाते हैं उसमें लिखी गई अंत में लिखा गया कि अगर श्री गंगाधर राओ की अपनी कोई संतान नहीं होगी तो उनका पूरा राज ये अंग्रेज द्वारा ले लिया जाएगा एक वाकि उसमें ये लिख दिया गया अगर आप वो संधी पत्र पढ़ेंगे जो जहांसी के महराजा गंगाधर राओ के साथ अंग्रेजों ने लिखा तो संधी पत्र में 90 से 95 प्रतिशत की जो भाशा है वो दोस्ती और मित्रता वाली है अंग्रेजों के द्वारा गंगा गंगाधर राओ की अपनी कोई संतान अगर नहीं होगी तो उनका राज अंग्रेजी राज में मिला लिया जाएगा और संयोग कुछ ऐसा ही हुआ कि गंगाधर राओ की अपनी कोई संतान नहीं हुई गंगाधर राओ की धर्म पत्नी का नाम ही था जहांसी की रानी लक्ष ले लिया भारत में ऐसी परंपरा हजारों वर्ष से रही है अगर किसी परिवार में पुत्र या पुत्री ना हो तो हम किसी को गोद ले लेते हैं गोद ले लेने की परंपरा हमारे देश में हजारों साल पुरानी है अंग्रेजों को ये परंपरा समझ में नहीं आती थी क्यो कि अंग्रेजों के देश में इस तरह से गोद लेने का कोई विधान नहीं था तो अंग्रेजों ने इसको माना नहीं कि गंगाधर राव और उनकी धरम पत्नी किसी को गोद ले रहे हैं और वो दत्तक पुत्र उनके राज्जी का उत्रा धिकारी होगा अंग्रेजों ने इसको माना नहीं अंग्रेजों का कहना था कि उनके देश में ऐसा कुछ नहीं होता तो भरत में कैसे हो सकता है और यहीं से जगडा शुरू हुआ और अंग्रेजों ने जबरजस्ती जहासी राज्य को अंग्रेजों के राजवे मिला लेने की गोशना की तब जहांसी की राणी लक्ष्मी बाई ने ऐलान किया मेरी जहांसी नहीं दूंगी उनका ये ऐलान था ये एक ऐसा वाकित था जो उस जमाने में भारत वासियों के खून में गर्मी पैदा करता था मेरी जहांती नहीं दूंगी श्रीमती लक्ष्मी वाई को ये तब कहना पड़ा जब अंग्रेजों ने गोशना कर दी कि जहांती का राज्य जबरजस्ती अंग्रेजों में मिला लिया जाएगा क्योंकि संधी में ऐसा लिखा हुआ है तो इसी संधी के आदार पर जहांती का राज्य अंग्रेजों के पास गया था इसी तरह सतारा का राज्य अंग्रेजों ने चीना था ऐसी ही एक संधी की थी उन्होंने सतारा के महराजा के साथ इसी तरह नासपूर का राज्य अंग्रेजों ने चीना था इसी तरह पंजाब का राज्य अंग्रेजों ने छीना था इसी तरह भारत के 565 राज्य अंग्रेजों ने छीने थे संधियां करकर के संधियों में शुरू में अच्छी अच्छी बातें लिखी जाती थी और अंत में एक दो वाक्य ऐसा डाल दिया जाता था कि इस राजा की संतानना होने पर ये राज्य अंग्रेजों का हो जाएगा या इस राजा की मृत्तिव होने के बाद ये पूरा राज्य अंग्रेजों का हो जाएगा जहांसी जैसे अंग्रेजों ने छीना वैसे ही पंजाब राज्य छीना था पंजाब राज्य में महराजा रंजीत सिंग के साथ अंग्रेजों की एक संदी हुई थी और उस संदी में ये लिखा गया था कि जब तक महराजा रंजीत सिंग जीवित रहेंगे पंजाब राज्य का साशन उनके हाथ में रहेगा लेकिन जिस दिन महराजा रंजीत सिंग की मरत्व होगी अंग्रेजों की उस पर व्यवस्था आ जाएगी और महराजा रंजीत सिंग की मरत्व होते ही 1848 में अंग्रेजों ने पूरे पंजाब पर कबजा कर लिया था और इसी कब्जे को पूरा करने के लिए पक्का करने के लिए डलहुजी नाम का अधिकारी लंदन से भारत आया था तो अंग्रेजों के साथ हमने जो 565 संधियां की 1615 से लेकर 1857 के पहले तक ये सारी संधियां भारत की गुलामी की संधियां साबित हुई इनी से भारत की आजादी गई और इनी से भारत देश की परतंतरता आई अगर आपको एक वाक्य में मैं ये कहूं कि भारत देश को अंग्रेजों ने युद्ध में नहीं जीता भारत की जनता को अंग्रेजों ने युद्ध में कभी पराजित नहीं कर पाया भारत के लोगों पर कभी भी अंग्रेजों ने बाहुबल से साशन इस्थापित नहीं कर पाया भारत को वो जीत नहीं पाये युद्ध में भारत की जनता को कभी पराजित नहीं कर पाये युद्ध में भारत को अपने बाहुबल से अंग्रेजों ने कबजे में नहीं लिया भारत को तो अंग्रेजों ने चाला की के साथ संधियां करके अपनी गुलामी में लिया था हम पराजित नहीं हुए थे अंग्रेजों से बार बार भारत वासी मुझे ये सवाल पूछते है कि राजी भाई हम अंग्रेजों के गुलाम हुए कैसे तो हम उनसे कोई उद्द में कमजोर थे हारे थे इसलिए गुलाम हुए ये बात सच नहीं है हमारे पास सैनिक कम थे अंग्रेजों के पास सैनिक जादा थे ये बात भी सच नहीं है कई बार हमको भूल से इतिहास में ये पढ़ाया जाता है कि अंग्रेजों के पास बंदूकें थी भारतियों के पास बंदूकें नहीं थी अंग्रेजों के पास तोपें थी भारतियों के पास तोपें नहीं थी अंग्रेजों के पास सेना बहुत अधिक थी भारतियों के पास सेना नहीं थी अंग्रेज संगठित थे भारतिये लोग असंगठित थे इसलिए हम अंग्रेजों से हार गए और गुलाम हो गए ये सब बातें जूट हैं हम अंग्रेजों से किसी भी युद्ध में पराजित नहीं हुए किसी भी युद्ध में अंग्रेजों ने हमको नहीं हरा पाया उल्टे जितने युद्ध अंग्रेजों ने भारत में आकर लड़े अधिकांश युद्धों में अंग्रेजों की पराजे हुई अंग्रेज हारे पंजाब में महराजा रंजीत सिंग के साथ अंग्रेजों ने जितने युद्ध किये थे संदी करने से पहले सभी में अंग्रेजों की पराजे हुई थी जहां सी किरानी लक्षुई बाई के साथ अंग्रेजों ने जितने भी युद्ध किये थे उन सब में अंग्रेजों की पराजे हुई थी नाकपूर सतारा में अंग्रेजों ने जितने युद्ध किये थे उन में सब में अंग्रेज हारे थे दक्षन भारत में जब जब अंग्रेजों ने हैदर अली के राज्य पर हमला किया था हैदर अली ने हर युद्ध में अंग्रेजों को हराया था किसी भी युद्ध में अंग्रेज हैदर अली से जीत नहीं पाए थे हैदर अली के बाद उनका बेटा टीपू सुल्तान जितने दिन राजा रहा उससे भी अंग्रेज कभी युद्ध में नहीं जीत पाए माने भारत का अगर इतिहास आप उठा कर देखेंगे तो अंग्रेजों के समय में एक भी युद्ध अंग्रेज भारत में नहीं जीत पाए थे तो फिर भारत पर कैसे राज्ज किया उन्होंने कैसे कबज़ा किया कैसे भारत को गुलाम बनाया उसका उत्तर है उन्होंने चाला की भरी संधियां की भारत के राजाओं के साथ और उसमें हम गुलाम होते चले गए आपको हसी आएगी मैं एक उधारण दूँगा कुछ राजाओं के साथ तो अंग्रेजोंने युद्द की संधि की कुछ राजाओं के साथ खेल कूद की संदियां की हमारे भारत में कई राज्य ऐसे हैं जिनको अंग्रेजों ने खेल खेल में जीत लिया एक राज्य था हमारे देश में सौराश्र का छोटा सा उस राज्य के राजा के साथ अंग्रेजों ने क्रिकिट का मैच रख followers इसको हसिएगा मताब दस्तावेजी और प्रमान की जानकर ही दे रहा हूँ क्रिकिट का मैच रखा और शर्त यह थी कि जो मैच जीतेगा राज्य उसका रहेगा और अंग्रेजों ने क्रिकट कम है जीत लिया बेईमानी से और वो राज्य अंग्रेजों ने पूरा छीन लिया क्रिकट के मैच में राज्य छीन गए हमारे मैं कई बार इस बात को गंबीर तासे लेकिन मजाक में कहता हूँ अंग्रेजों ने हमारे हाथ में क्रिकट का बैट दे दिया कि खेलो और तलवारें हमारे हाथों से छीन के अपने हाथ में ले ली कि राज्य की जिम्मेदारी हमें दे दो तुम क्रिकट खेलो तो भारत के कई सारे ऐसे राजा हुए जो अंग्रेजों के साथ किरकिट के खेल में मैच हार कर राज्य हार बैठे और संदी में वो राज्य अंग्रेजों के पास चला गया तो अंग्रेजों ने भारत के जो 565 राज्यों को छीन कर अपना सामराज इस्थापित किया उस सारे की एक बाकी की अगर कहानी है तो वो यही है कि हमने भारत को युद में नहीं हारा, हमने भारत को युद में पराजित नहीं होने दिया, हमने तो पूरे भारत को संधी रूपी थाल में रखकर अंग्रेजों को पेश कर दिया ये मैं उपमा में कह रहा हूँ कि एक ठाल हमने सजाया संधी के नाम का उसमें संपूर भारत के पाँचसो पैंसेट राज्यों को रखके अंग्रेजों को बहुत सम्मान के साथ भेट कर दिया कि ये लीजिए ये सारा राज्य आपका है तो अंग्रेजों ने पूरे भारत को अपने कबजे में लिया गुलाम बनाया तो वो संधियों के आधार पर बनाया वो सारी संधियों के दस्तावेज सारी संधियों के प्रमान भारत में मौजूद है और इन प्रमानों को कई बार मुझे लगता है कि भारत के विद्यारतियों को दिखाने की जरूरत है, पढ़ाने की जरूरत है, समझाने की जरूरत है, ताकि हमारे दिमाज से एक गलत फेमी निकल जाए, हमारे भारत वासियों के विद्यारतियों में तो खास रूप से ये भरा दिया गया है, दिमाज में बिठा दिया गया है कि हम अंग्रेजों से कमजोर थे इसलिए हार गए और अक्सर हम कुतर्क देते रहते हैं भारत में सेना की कमी थी भारत में सेनिकों की कमी थी बंदू के नहीं थी तोपे नहीं थी आदुनिक हत्यार नहीं थे हम संगठित नहीं थे आपस में लड़ते रहते थे सब राजा एक दूसरे की खिचाई करते रहते थे सब राजा एक दूसरे का विरोध करते रहते थे इस चक्कर में हम में आपस में बड़ी फूट पड़ी रहती थी और अंग्रेजों को मौका मिल गया हमारे पे आके कबजा करप गए ठे और कई बार ये तरक इतना आगे तक चला जाता है वो जो है कोरी भावुकता में हम कहना शुरू कर देते हैं जो वास्तविकता से कोसों दूर है कि भारत जातियों में विभाजित था उपजातियों में विभाजित था और जातियां आपस में लड़ती रहती थी, इसलिए अंग्रेजों को मौका मिल गया भारत पर राज करने का, अंग्रेजों को मौका भारत पर राज करने का मिला नहीं, हमने भारत के राजाओं ने संधियां करके उनको राज करने का मौका दे दिया, ये हमारी कमजोरियां या ऐसी संदियां कर बैठे अंग्रेजों से आपके मन में ये सवाल आएगा कि जहांसी के राजा गंगाधर राउने अगर अंग्रेजों से संदि की और उसमें ये लिख दिया कि जहांसी के राजा की अगर संतान नहीं हुई तो उनका राज़ अंग्रेजों के राज़ में मिला दिया जाएगा तो क्या उनको ये समस्ता नहीं था या हमारे कुछ राजाओं ने क्रिकट का मैच खेलने के बदले में अंग्रेजों को अपना राज़ दे दिया और संधी पत्र में लिख दिया क्या उन राजाओं को ये समस्ता नहीं था बात दूसरी है जो गंभीर है मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि इन राजाओं को ये सब समस्ता था लेकिन जो संधी पत्र लिखे गए थे वो अधिकांश नहीं पूरे के पूरे अंग्रेजी भाशा में थे और भारत के सोलवी सतावदी के राजा अंग्रेजी जानते नहीं थे जब आज 21 वी सतावदी में एक प्रतिशत से ज़्यादा भारतवासी अंग्रेजी नहीं जानते तो सोलवी सतावदी में एक प्रतिशत से भी बहुत कम भारतवासी थे जो थोड़ी बहुत अंग्रेजी जानते थे जादा अंग्रेजी जानने वाले लोग थे नहीं और संधी पत्र पूरा अंग्रेजी में लिखा जाता था जब उस संधी पत्र को समझना होता था तो किसी अंग्रेज को बुलाना पड़ता था वो अंग्रेज उसको पढ़कर बताया करता था और अंग्रेज वो अक्सर ऐसी बदमाशी करता था कि संधी का जो नकारात्मक पक्ष है उसको वो दवा जाता था और सकारात्मक पक्ष राजा को सुना देता था जैसे महराजा रंजीत सिंग के साथ जब संदी हुई न और उसमें अंत में एक वाकि लिख दिया गया कि महराजा रंजीत सिंग की मृत्यू के बाद पंजाब का राज अंग्रेजों के राज में मिला लिया जाएगा ये छोटा सावा कि महराजा रंजीत सिंग को पढ़कर सुनाया ही नहीं गया, संदी पत्र में लिखा हुआ है, अनुवाद नहीं किया गया उसका, और महराजा रंजीत सिंग को जो अनुवाद करके सुनाया गया, वो क्या सुनाया गया, अंग्रेज आप से मित्रता करना चाह अंत में जो छोटा सा वाक की लिखा हुआ था कि आपकी मृत्यू के बाद ये राज अंग्रेजों का हो जाएगा ये उनको पढ़कर किसी ने नहीं सुनाया क्योंकि अनुवाद करने वाला अंग्रेज था और संधी पत्र लिखने वाला भी अंग्रेज था भारतवासियों को अंग्रेज आती नहीं थी उस चक्कर में हमारे ज़्यादातर राजा गफ़लत का शिकार हो गए और अपने अपने राजिकों गमा बैठे, अपनी आजादी गमा बैठे, अपनी स्वतंतरता गमा बैठे, अपना सब कुछ गमा बैठे तो ये तो इतिहास है भारत का, कि संदियों के चक्कर में हमारा देश गुलाम हुआ है हमारा देश किसी अंग्रेज में युद में नहीं जीता किसी अंग्रेज फौज नहीं युद में नहीं जीता बहुत दिन लगातार इन दस्तावेजों को देखने समझने के बाद मेरी ये समझ बनी कि हम अंग्रेजों से पराजित नहीं हुए हम हारे नहीं युद्ध के किसी मैदान में उन्होंने हमको नहीं जीता हम तो चालाकी में कम थे जो उनसे आगे नहीं बढ़ पाए या उनकी चालाकीयों को समझ नहीं पाए संदी पत्रों के चक्कर में अपनी आजादी गमा बैठे बाद में भारत में कुछ ऐसे करांतिवीर पैदा हुए जिनको अंग्रेजी भी अच्छी आती थी हिंदी भी अच्छी आती थी और जब उन्होंने ये संदी पत्र पढ़ना शुरू किया तब उनको अंग्रेजों की चालाकियां समझ में आई जैसे हमारे देश में करांतिवीर थे लोकमा निबाल गंगादर तिलक लाला राजपत्राय विपिन चंद्रपाल अर्विन दो घोश इन सब को बहुत अच्छी अंग्रेजी आती थी और चुकि इनको अंग्रेजी भी अच्छी आती थी और कैसे इनको भारत से भगाया जा सकता है और तब उन्होंने जो योजनाए बनाई आजादी की उन योजनाओं के आधार पर जब काम होना शुरू हुआ तब जाकर भारत को सफलता मिली और भारत आजाद हुआ 15 अगस्त 1947 को मुझे जो कहना है वो ये कि 1857 से लेकर 1947 के बीच में कुछ ऐसे करांतिवीर भारत वासी निकले जो अंग्रेजी के भी सिद्ध हस से भारतिय भाशाओं में भी जिनकी गहराई से पकड़ थी तो इसलिए वो अंग्रेजों की चालाकियों को समझ पाए मात्मा गांदी बहुत अच्छी अंग्रेजी जानते थे सरदार पटेल बहुत अच्छी अंग्रेजी जानते थे सरदार भगत सिंग को बहुत अच्छी अंग्रेजी आती थी और उनके जो सयोगी थे उन सबको अच्छी अंग्रेजी आती थी उनके पहले के दोर के करांतिकारियों को भी अच्छी अंग्रेजी आती थी इसलिए अंग्रेजों की चाल को समझ पाए उनकी चालाकियों को समझ पाए और उनसे लड़ाई लड़ पाए और उस लड़ाई में अंग्रेजों को पराजित कर पाए और अंग्रेजों को भारत से भगा पाए तो 15 अगस 1947 को भारत आज़ाद हुआ तो अंग्रेजों की ये चाला की भरी संदियों की जो पकड़ थी वो ढीली पड़ी, कमजोर पड़ी और तूटी और तब जाकर हम 15 अगस 1947 को आज़ाद हुए लेकिन दुख और दुर्भाग की अफसोस इस बात का है कि अंग्रेजों की जो चाला की भरी संदियों से हम आज़ाद हो गए 15 अगस 1947 को आज़ादी के तुरंत बाद ऐसी ही एक खतरनाक संदी में फिर फज गए जो गलती कभी जहांगीर ने की जो गलती कभी श्री गंगाधर राओ से हुई जो गलती कभी भारत के सौराश्र के गुजरात के राजाओं ने की जो गलती कभी हमारे देश के मराठाओं ने की जो गलती कभी दक्षुन भारत के राजाओं ने की कि अंग्रेजों से चाला की भरी संदियों में फसते चले गए वही गलती आजादी मिलते ही फिर भारत के राजाओं ने की आजाजी मिलते ही राजाओं का मतलब हमारे देश के जो साशक थे प्रदान मंतरी, हमारे देश के ग्रह मंतरी, हमारे देश के वित मंतरी हमारे देश के गवर्नर, हमारे देश के मुक्हिमंत्री ये फिर से फ़स गए उसी दुश्शक्र में और एक बहुत खतरनाक संदी कर बैठे अंग्रेजों से जिसका नाम दे ट्रांसफर ओफ पावर एक्ग्रिमेंट आजादी मिलते ही फिर एक बड़ी संदी हमने कर ले आजादी के पहले अंग्रेजों की संदीों के खिलाफ लड़ रहे थे और इस देश का दुरुभा की देखिए आजादी मिलते ही ये देश फिर अंग्रेजों की एक बड़ी संदी में फ़स गया और उस संदी का नाम The Transfer of Power Agreement सत्ता के हत्तान्तरण की संदी या सत्ता के हत्तान्तरण का समझोता और ये समझोता तो इतना खतरनाख है कि जब समय आएगा मैं इस पे बोलना शुरू करूँगा तब आपको अंदाजा लगेगा कि अंग्रेजों से जो हमने संदियां की थी पांच सो पैंसट सोले सो पंद्रे से लेके अठारे सो सत्तावन के बीच में उन सारी संदियों को एक साथ जोड़ दिया जाए उससे भी सेकुनों गुना ज़्यादा खतरनाक संदी है ये जो आजादी में हमने कर ली भारत ने आजादी अंग्रेजों से ली नहीं है दी गई है आपको जो सबसे खतरनाक बात है वो ये है अंग्रेजों ने आपको आजादी दी है हमने अंग्रेजों से लड़कर आजादी ली नहीं है कानूनी दस्तावेजों में ये लिखा गया इस संदी के आधार पर कि भारत को आजादी दी गई है आजादी दी गई है तो आजादी ली जा सकती है यही तो मतलब हुआ हमने आजादी ली नहीं है अंग्रेजों ने हमको आजादी दी है और the transfer of power agreement में सबसे खतरनाक बात क्या हुई कि भारत को आजाद करने का कानून अंग्रेजों की संसद में बनाया गया आप कैसा विरोधावास देखेंगे इसको कैसी विडंबना देखेंगे इस भारत देश की कि भारत के आजाद होने का कानून अंग्रेजों की संसद के House of Commons में बना और उसका नाम रखा गया The Indian Independence Act भारत की स्वतंतरता का कानून और इसी कानून के तहट भारत देश को दो टुकडों में बाटा गया एक भारत दूसरा पाकिस्तान इसी कानून के तहट ये हुआ सारा कसा और हमने वो कानून सुईकार कर लिया जो ब्रिटेन की संसद से पारित हुआ आप बोलेंगे क्या होना चाहिए था होना तो ये चाहिए था कि भारत में सारे के सारे करांतिकारी एक स्वर से ये कहते कि अंग्रेज कौन होते हैं आजादी देने वाले हम आजादी ले रहे और अंग्रेज कौन होते हैं दा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पारित करने वाले क्योंकि वो तो अब कुछ नहीं है इस देश के हम हमारी आजादी का कानून बनाएंगे और हम हमारी आजादी के लिए नए नियम लिखेंगे हमको ये अंग्रेजी संसद से पारित किये हुए कानून के आधार पर आजादी नहीं चाहिए क्यों आज अंग्रेजी संसद ने कानून पारित किया 1946-47 में कल अंग्रेजी संसद उसी कानून को वापस ले ले तो क्या इस्तिती होगी आप जानते हैं जो संसद कानून को पास करती है वही संसद वापस लेने का अधिकार भी रखती है बस इतना ही है कि बहुमत चाहिए तो बहुमत से अंग्रेजों की संसद ने इंडियन इंडिपेंडेंडेंस एक्ट पारिस कर दिया जिसमें भारत और पाकिस्तान नाम के दो देश अलग हो गए अगर किसी दिन बहुमत से वो इस कानून को वापस ले ले तब हमारी आज़ादी की इस्तिती क्या होगी कानून इन रूप से बड़े बड़े वकील इस पर मौन है बड़े बड़े नियाविद इस पर मौन है बड़े बड़े भारत के नेता इस पर मौन है कि कल को दा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट को बिटिश पारलेमेंट वापस ले और रद करे तो हमारी हैसियत क्या होगी और हम इससे भी जादा एक बड़े मकड़ जाल में फच गई अंग्रेजों की संदी के कि भारत आजाद हुआ लेकिन अंग्रेजों के मातहत ही है यह आपको मालूम है भारत अभी भी अंग्रेजों के मातहत है अंग्रेजों के नीचे है यह जो common wealth एक शब्द आप सुन्ते है न common wealth common wealth माने होता है यह सामान निसम पत्ती यह दुनिया में 81 देश है भारत उसमें से एक है औस्टेलिया एक है न्यूजिलेंड एक है अफरिका के देश उसमें है इन सबको common wealth nation कहा जाता है common wealth देश कहा जाता है राश्टर मंडल देश कहा जाता है ये कॉमन वेल्थ है किसकी ये बृतेन की महरानी की है ये एकत्तर देशों की संपत्ती और हम कॉमन वेल्थ के मेंबर हैं जबरजस्ती एक संदी हमसे कराई गई है और उस संदी के तहट हम इसमें जुड़े हैं common wealth में तो जिन अंग्रेजों ने ढ़ाई सो साल मारा पीता लूटा अत्याचार किया हमारा अपमान किया हमारी आजादी को चीना हमारी इज़त को खतम किया हमारे सम्मान को खतम किया उन्हीं अंग्रेजों के साथ मिलकर हम common wealth में हैं ये तर्क समझ में नहीं आता, ये तर्क वो है कि हमने संदी कर रखी है, उस संदी के तहत आज भी हम अंग्रेजों के ही मातरत हैं, और ये कॉमन वेल्ट जो हैं ये सब वोई देश हैं जो ब्रिटिश कॉलोनीज हैं, अंग्रेजों के उपनिवेश हैं, जो गुलाम रह चुक जब यात्रा करती है, तो उसको वीजा नहीं लेना पड़ता, क्योंकि वो अपने ही देश में जाती है, हमारे देश के राश्रपती या हमारे देश के प्रधान मंतरी इन 71 देशों में से किसी भी देश की यात्रा करें, तो उनको उस देश की सरकार से वीजा लेना पड़त भारत के राश्रपती लंदन जाएं भारत के प्रधान मंतरी लंदन जाएं भारत का कोई भी मुख्य मंतरी लंदन जाए तो अंग्रेजों की सरकार से वीजा लेना पड़ता है लेकिन लंदन की महरानी जब भारत में आती है तो भारत सरकार से उसको वीजा की जरूरत नहीं है वो सीधे गुसी चली आती है और अंग्रेजों की महरानी जब भारत में आती है तो उसको 21 तोपों की सलामी देनी पड़ती है जैसे कि वो भारत की राष्ट्रा द्यक्ष है और हमारे देश की संसद में इस पर बहुत हंगामा हो चुका है आप याद करिये थोड़े वर्ष पहले ब्रिटेन की महरानी भारत आई थी तो सवाल उठा कि उसको वीजा की जरूरत क्यों नहीं है तो सरकार की तरफ से उत्तर आया कि ब्रिटेन की महरानी को वीजा नहीं लगता है क्यों नहीं लगता है क्योंकि भारत राष्ट्रमंदल देशों के समूँ में शामिल है और राष्ट्रमंदल देश सब महरानी की संपत्ती माने जाते हैं अभी भी बिटिश कॉलोनीज माने जाते हैं इसलिए महरानी अपने ही देश में आ रही है इसलिए उसको वीजा नहीं चाहिए तो पलट के ये कहा गया तो भारत के राश्ट्रपती और प्रधान मंद्री को लंदन में जाकने की वीजा की क्यों जरूरत होनी चाहिए तो कहा ये गया कि भारत अपने देश में नहीं जा रहा है भारत के लंदन में जा रहे हैं तो वो विदेश में जा रहे हैं वो लंदन भारत का देश नहीं है लेकिन भारत लंदन का हिस्सा है ब्रिटिश कॉलोनी है तो लंदन की महरानी भारत आईगी तो वीजा नहीं लगेगा लेकिन भारत का राश्रुपती लंदन जाएगा तो उ उन्हें आजादी पाई है इस देश की, बहुत शर्म है, बहुत अफसोस है, और बहुत बड़ी विडंबना है, कि भारत की आजादी के लिए जहां साथ लाग बत्तीस अदार शहीदों ने आत्म बलिदान किया हो, अंग्रेजों के साथ सीदे संघर्श किया हो, युद्ध किया हो, मारा मारी की हो, और उन्हें अंग्रेजों के साथ आजादी के समय हमने संधी की हो, और वो भी संधी इतने अप्मान जनक शर्तों पर, तो transfer of power के जो documents है वो ये बताते हैं कि भारत की आज़ादी अंग्रेजों ने दी हमने आज़ादी ली नहीं और वो आज़ादी दी गई है कानून के आधार पर कानून का नाम है the Indian Independence Act और इसी कानून में मैंने आपको कहा भारत से पाकिस्तान एक अलग देश बनेगा उसकी पूरी व्यवस्था इसी कानून में तै की गई है माने भारत और पाकिस्तान का बटवारा लंडन में हुआ है वहां से तै हुआ है और अंग्रेजों के द्वारा कराया गया तो हम फिर फस गए एक मकड़ जाल में एक दूसरी संदी और इसी ट्रांसफर आफ पावर एग्रिमेंट में सेक्ड़ों हजारों छोटी छोटी संदीयों की बाते हैं जिन को कहना मुझे बहुत शर्म आती है हमने वो बातें जैसकी तैसी रख ली है जैसे मैं नाम के लिए उधारन दूँ भारत का नाम इंडिया रहेगा ये अंग्रेजों ने तैय किया ट्रांसफर आफ पावर के डॉकुमेंट में हमने उसको सुईकार कर लिया कि भारत का नाम तक्नी की रूप से कानूनी रूप से इंडिया रहेगा और सारी दुनिया में भारत का नाम इंडिया प्रचारित किया जाएगा और इंडिया बोला जाएगा और सरकारी दस्तावेजों में इंडिया लिखा जाएगा ये ट्रांसफर ओफ पावर के डॉकुमेंट्स के आधार पर है उस संदी के आधार पर तो आज तक भारत का नाम इंडिया चला रहा है दुनिया में किसी देश के दो नाम नहीं है पाकिस्तान का नाम पाकिस्तान है बंगला देश का नाम बंगला देश है मौरिशस का नाम मौरिशस है जापान का नाम जापान है चीन का नाम चीन है रूस का नाम रूस है सारी दुनिया के देशों के नाम आप डूनेंगे तो एक और एकी नाम है भारत के दो नाम है हमारे आपके लिए भारत है लेकिन दस्तावेजों के लिए वो इंडिया है और इंडिया भारत के किसी भी दस्तावेज में दर्ज नहीं है पुराने जो दस्तावेज है ना महा भारत में इंडिया है ना रामायन में इंडिया है ना हमारे वेदों में कहीं है ना उपनिशदों में कहीं है ना हमारे ब्राम्मन गरंतों में शप्त ब्राम्मन में कहीं नहीं है सिवाए अंग्रेजों के लिखे हुए कानून की किताबों इंडिया कहीं नहीं है, लेकिन चूंकि ट्रांस्वर ओफ पॉवर के एग्रिमेंट में ये शामिल है, इसलिए इंडिया नाम चिपक गया है भारत से, और सारी दुनिया भारत को इंडिया के नाम से जानती है, आपके मन में कई बार ये प्रशन आता होगा, कि आजादी के बा के लिखा हुआ है, इंडिया देट इस भारत, क्यों होना चाहिए ये, भारत देट इस इंडिया, ये तो ठीक है, और ये भी ठीक नहीं है, भारत देट वोज इंडिया, जो कभी इंडिया था, वो अब भारत है, और वो भारत सम्विधान को आत्मारपित्स कर रहा है, स्व में है हमारे सम्विधान में ये लिखा हुआ और सम्विधान में ये बाद के लिखना पड़ा क्योंकि ट्रांसफर ओफ पावर के एग्रिमेंट में ये है इसी तरह से और दो तीन छोटी छोटी बातें बताओं इस संदी के चक्कर में हमने क्या नुकसान किया है आप रेलवे स्टेशन में जाएं कभी भी कोई भी गाड़ी में बैठने के लिए तो आप अक्सर वहां देखेंगे कि एक बुक शॉप मिलेगी आपको सभी रेलवे स्टेशन पर पुस्तकों की एक दुकान मिलेगी उसका नाम है वीलर्स बुक शॉप देखाए आपने वीलर्स बुक शॉप सभी रेलवे स्टेशन पर ये वीलर कौन था एक अंग्रेज था अत्याचारी था सेना का अधिकारी था जिसने भारत की हजारों माँ बेहन बेटियों के साथ बलातकार किये और करवाई हजारों माँ बेहन बेटियों की इजदत लूटी और लुटवाई और हमारे किसानों के उपर सबसे ज़्यादा गोली बार किया सबसे ज़्यादा लाटी चार्ज किया ऐसा एक अंग्रेज था वीलर जिसने कानपुर के नजदीक बिठूर में कतले आम मचाया और पूरे बिठूर को साफ करा दिया वीलर और नील दो अंग्रेज अधिकारी थे जिनोंने बिठूर के 24,000 भारतियों का कतले आम किया था तीन महीने के छोटे बच्चे से लेके 90 साल के बज़र्ग तक सब को मार डाला था ये वो अत्याचारी वीलर था जिसके नाम पर एक एजेंसी और कमपनी शुरू हुई थी इंग्लेंड में और वो भारत में आई और उनोंने ये बुक्शॉप वगएरा खोली अब आजादी मिल गई तो वीलर बुक्शॉप तो खतम होनी चाहिए थी और बुक्शॉप खतम नहीं होनी चाहिए थी तो कम से कम नाम तो बदलना चाहिए था उत्त्याचारी वीलर का नाम हम क्यों लेंगे आजादी के बाद लेकिन वो अभी तक नहीं बदला गया क्योंकि वो ट्रांस्फर ऑफ पॉवर के दस्तावेजों में हैं संदी में ऐसी शर्मनाक बहुत सारी बात है हमारे भारत देश में बहुत सारे ऐसे सड़क हैं बहुत सारे ऐसे भवन हैं जैसे लौरेंस रोड है Caning Road है Willington Road है Edmont's Road है फिर हमारे यहां कोई Caning भवन है Lawrence भवन है Edmont's भवन है Mayo भवन है यह सब अंग्रेज़ों के नाम पर जो सड़के हैं चौराएं भवन है यह सब अभी आज़ादी के 63 साल के बाद भी क्यों है कारण वही है संदी में है transfer of power के agreement में है इसलिए ये नाम अभी भी है पूरी हमारी सिख्षा व्यवस्था पूरी हमारी स्वास चिकित्सा की व्यवस्था पूरी नियाए व्यवस्था कानून व्यवस्था करशी व्यवस्था हर्त व्यवस्था सब अंग्रेजों के बनाई गए कानून पर चल रही है क्यों? क्योंकि transfer of power के दस्तावेजों में है संदी में ये है तो भारत की गुलामी जो अंग्रेजों के जमाने में थी वो अंग्रेजों के जाने के बाद भी जस्की तस है क्योंकि हमने संदियां कर रखी है और उन संदियों के मकरजाल में पूरे देश को फसा रखा है तो बहुत दुख होता है अपने देश के बारे में ये बात कहते हुए कि आजादी के पहले हम संदियों के मकरजाल में फसकर गुलाम हुए आजादी के बाद भी ये संदियों का मकरजाल हमने काट के नहीं फेका इसको और जादा ताकत से पूरे भारत पर लागू करा दिया या उडेल लिया और हम फिर से उनी संदियों में फस गए जिन संदियों में कभी अंग्रेजों ने हमको फसाया था हमने तो कई ऐसी शर्मनाक संदियों कर रखी हैं आपको बहुत खराब लगेगा ये जानकर अगर हमारी किसी अदालत में कोई ऐसा मुकदमा आजाए जिस मुकदमे का फैसला करने के लिए कोई कानून ना हो देश में हमारे हाई कोट में या हमारे सुप्रीम कोट में कोई ऐसा मुकदमा आजाए जिसको फैसला देने के लिए कानून ना हो पूरे देश में और जिसको फैसला देने के लिए संविधान में कोई जानकरी न दी गई हो तो साफ साफ संदी में लिखा गया है कि वो सारे मुकदमों का फैसला अंग्रेजों की नियाए पद्धती के आदर्शों के आधार पर ही होगा भारती नियाए पद्धती का आदर्श उसमें लागू नहीं होगा कितना शर्मनाक है अगर हमारी अदालत के पास कोई कानून ना हो फैसला देने के लिए और हमारे सम्विधान में कोई बात न कही गई हो उस संदर्व में तो हमको अंग्रेजों का अनुसरन अभी भी करना पड़ता है अदालतों में इतनी गुलामी अभी तक इस देश में है कारण क्या है वो संदी में लिखा हुआ है ट्रांसफर आफ पावर एग्रिमेंट में लिखा हुआ है ऐसी बहुत सारी बाते हैं हजारों हजारों बाते है कभी समय आएगा तो और ज़्यादा विस्तार से कहूंगा आज मैं संकेत में ये कह रहा हूँ कि आजादी के पहले हम संदियों में फसे और आजादी के बाद भी इन संदियों में फसते चले गए तो आप बोलेंगे आजादी के पहले के राजाओं के बारे में तो आपने ये टिपणी कर दी कि वो अंग्रेजी नहीं जानते थे इसलिए अंग्रेजों की चाल में फसके संदियों के गुलाम हो गए लेकिन आजादी जब मिली हमको या तथा कतित आजादी जब दी गई हमको तब जमाने के नेता तो खूब अच्छी अंग्रेजी जानते थे फिर वो क्यों इस मकड़ जाल में फस गए उसका कारण थोड़ा सा बिन्न है आजादी के पहले के जो हमारे राजा महराजा थे वो अंग्रेजी नहीं जानने के कारण अंग्रेजों की चालाकियों का शिकार हुए लेकिन आजादी मिलने के बाद के जो राजा महराजा बने वो अंग्रेजों को अपना आदर्श मानते थे इसलिए उन संदियों में फद्दे वो मानते थे कि अंग्रेजों से अच्छा कोई नहीं है पूरी दुनिया में भारत के आजादी मिलने वाले दौर के नेताओं के भाशन अगर आप सुनेंगे न संसद में सारे भाशन मौजूद हैं हमारे परतम प्रधान मंत्री से लेकर आखरी अभी तक के प्रधान मंत्री के सब भाशन मौजूद है वो ये कहेंगे कि सारा आदर्श अगर है तो अंग्रेजों के पास आदर्श इक्षा व्यवस्था तो अंग्रेजों की आदर्श इक्षा व्यवस्था अंग्रेजों की आदर्श नयाई व्यवस्था अंग्रेजों की आदर्श कानून विवस्था अंग्रेजों की आदर्श अर्थ विवस्था अंग्रेजों की आदर्श कृशी विवस्था अंग्रेजों की हमारे देश के आजादी के समय के नेताओं को अंग्रेजों से बड़ा आदर्श दिखाई नहीं देता था और इसलिए संसत में वो ठोक ठोक के कहते थे कि हमको तो भारत अंग्रेजों जैसा बनाना है इसलिए अंग्रेज जिस रास्ते पर हमको चलाएंगे उसी रास्ते पर देश को ले जाना है इसलिए वो संदियों में फसे हमारे राजा महराजाओं को अंग्रेजी नहीं आती थी इसलिए संदियों में फस गए लेकिन आजादी के दोर के राजा महराजाओं को खूब अच्छी अंग्रेजी आती थी क्योंकि वो तो इंग्लेंड में ही पढ़े थे वहीं बले बड़े हुए थे वहीं पर उनका सारा संसकार हुआ था उनको तो खूब अच्छी अंग्रेजी आती थी लेकिन उनके आदर्श अंग्रेज थे उनके भगवान अंग्रेज थे उनके लिए देवता अंग्रेज थे उनके लिए सब्विता और संसकृती का माने ही अंग्रेजी था इसलिए वो अंग्रेजियों के दुस्चक्र में फस गए और संदियों के दुस्चक्र में अंग्रेजियत के दुस्चक्र में फस गए दोनों समय में अलग-अलग हमारे साथ विरोधा भास हुए या कहें तो दोनों समय अलग अलग तरह की दुरगटनाएं हमारे देश में हो और ये संदियों का मकरजाल फिर बढ़ता ही गया हम सबसे पहले आजादी के बाद जिस संदी में फसे मैंने का दा ट्रांसफर आफ पाउर एग्रिमेंट फिर उसके बाद इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट की संदी फिर उसके बाद कॉमन वेल्ट की संदी फिर धीरे धीरे हमारे उपर और बहुत सारी संदियां ला दी गई उन में से एक महतुपूर संदी है जो इस समय हमारे लिए गले की फासी का फंदा जैसा बनी हुई है एक संदी हुई हमारे देश की सरकार के द्वारा दूसरे देशों के साथ और उस संदी का नाम है World Bank Pretty विश्व बैंक की संदी फिर एक हुई अंतराश्री मुद्रकोश की संदी मैं आपको एक छोटी तकनी की बात बताता हूँ दुनिया में संदियां दो तरह की होती है एक तो दुपक्षिय संदिय होती है जिनमें दो पक्ष होते है एक भारत एक इंगलेंड, एक भारत एक फ्रांस, एक भारत एक जर्मनी, एक भारत एक रूस ये सब दुपक्षिय संदी हैं जिनमें दो देश आपस में मिलके समझोता करते हैं ये जो दुपक्षिय संदीयां होती हैं ये दोनों देशों की सुविधाओं पर आधारित होती हैं दोनों देशों की मर्जी है तो संदी होगी अगर दोनों में से किसी एक देश की भी मरजी नहीं है, तो संदी नहीं होगी, ऐसी दुपक्षिय संदियां होती हैं, लेकिन कुछ संदियां ऐसी होती हैं, जो बहुपक्षिय होती हैं, जिनमें एक देश के साथ समझोता नहीं होता, कई देशों के साथ मिलके समझोता होता ह उनको बहुपक्षिय संदी कहते है अंग्रेजी में उनको Multilateral Agreement कहते है तो जो बहुपक्षिय संदियां होती है ये खतरनाक होती है इनमें क्या होता है कि कोई एक देश अगर सहमत नहीं है तो भी जबरजस्ती उसको शामिल कराके सहमत बनाया जाता है जबरजस्ती तो बहुपक्षिय संदियां बहुत खतरनाक होती है और इसमें जैसे हमारी मर्जी नहीं है संदी में शामिल होने की फिर कईदेश इकटे होके हमें मार पीट के उस संदी में लेके जाएंगे शामिल कराएंगे कुछ वो इस तरह से होता है जैसे बेड़ों के बाड़े में कोई एक बेड़ जाना नहीं चाहती तो दूसरी कई बेड़ों को उसके पीछे छोड़ दिया जाता है और वो धकेल धकेल के उसको बाड़े में ले जाती है वैसे ही होता है बहुपक्षिय संदी में भारत नहीं चाहता किसी संदी में शामिल होना लेकिन भारत के जो पडोसी देश हैं या दूसरे देश हैं वो एकथे हो जाएंगे भारत पर दबाव डालेंगे और दबाव इतने हद तक डालेंगे कि जखक मार के भारत को उसमें शामिल होना पड़ जाए वो बहुपक्षिय संदी होती है और बहुपक्षिय संदी को रद करना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि वो कई देशों के साथ होती है बहुपक्षिय संदी को आप करें और रद कर दें वो आसान होता है आज आपने संदी की थोड़े दिन में आपको लगे कि आप उससे सहमत नहीं है या वो आपके लिए अनुकूल नहीं है आप रद कर दीजे लेकिन बहुपक्षिय संदी में एक बार आप घुस गए तो इसमें से बाहर निकलना और इसको रद करना बड़ा मुश्किल होता है और जिंदगी भर के लिए वो कलेश हो जाता है तो ऐसी एक संदी हमारे देश ने कर ली सन 1947 में आजादी मिलने के लगवग 6 महिने के बार ये संदी हुई 27 दिसम्बर 1947 को और ये संदी हुई विश्यू बैंक संदी और अंतराश्य मुद्रा कोश संदी ये दो संस्ताओं की संदी हुई जिसमें 44 देशों ने भारत के ओपर दबाव डाला और भारत को जबर जस्ती इन दोनों संदीों में शामिल करा दिया ये संदी क्या हुई विश्यू बैंक नाम की एक संस्थाबनी अमेरिका की निगरानी में और अंतराश्य मुद्रा कोश नाम की एक संस्था अमेरिका की निगरानी में ये दोनों संस्थाओं का जनम 27 दिसंबर 1947 को हुआ ब्रेटन बुड नाम का एक छोटा सा इस्थाने अमेरिका में वहाँ पर इन दोनों संस्थाओं को पैदा किया गया इन संस्थाओं का लक्ष क्या रखा गया विश्यू बैंक नाम की संस्थाओं बनाई गई इस बात के लिए कि दुनिया के देशों को जब भी करज लेने की जरूरत पड़े तो विश्यू बैंक के पास वो जाएं और विश्यू बैंक उनको करजा दे किसी भी काम के लिए बदले में वो देश अपना अपना अंचदान विश्यू बैंक में जमा करें इसको थोड़ा समझे विश्यू बैंक नाम की एक संस्था बनाई गई उसमें ये व्यवस्था की गई कि भारत जैसे चवालीस देश कुछ-कुछ अपने हिस्से का पैसा विश्यू बेंक में जमा करे और जब जरूरत पड़े तो वहां से करज ले ले ऐसे करके ये संसा बनाई गए आप देखिए क्या मूर्खता की ये संदी है कैसे फसाया भारत को पहले आप अपना अंशिदान वहां जमा करो एक अरब डॉलर डो अरब डॉलर जो भी तैह हुआ चवालीस देश मिलके एक वहां बनाईंगे कोश फिर उसमें से करजा ले लो जरूरत पढ़ने पर ये विश्यू बेंका बनाया गया तो विश्यू बेंका ऐसी स्थापना कर दी गई भारत को जबर जस्ती इसमें सदसे बना दिया गया और ऐसी ही एक संस्था बना दी गई अंतराश्टी ये मुद्राकोश उसमें भी यही नियम था चवालीस देशों ने मिलके इसको बनाया अंतराश्टी मुद्राकोश को भारत भी जबरजस्ती उसमें शामिल हो गया और उसमें भी यही था कि अपना अपना अंचदान ये सबी देश अंतराशी मुद्राकोश में जमा करें और जरूरत पढ़ने पर करज ले लें तो विश्वेंक और मुद्राकोश दो संसाइं बनी 1947, 27 दिसंबर को और वहाँ से एक संदी हुई जिसमें भारत भी शामिल हो गया अनिस से चवालीस देशों के साथ दीरे दीरे इस संदी में शामिल देशों की संख्या बढ़कर 186 हो गई अब 2009 में विश्वेंक और अंतराशी मुद्राकोश की संदी में 186 देश शामिल है भारत भी उसमें से एक है और भारत के बारे में ये कहा जाता है कि जिस दिन से ये दोनों संस्थाएं बनी उसी दिन से भारत इसमें शामिल है अब आप बोलेंगे जी इसमें बुराई क्या है इसमें देखिए क्या बुराई है जो समझने लाइक है वो ये कि अंतराश्री मुद्रा कोश और विश्यू बेंक में हम अपना अंशिदान जमा करते हैं हर साल वो घठता बढ़ता रहता है कभी दो अरब डॉलर है कभी तीन अरब डॉलर है कभी डेड़ अरब डॉलर है एक अरब में 100 करोड होते हैं और एक डॉलर में 50 रुपए होते हैं तो हमारा अंशिदान हर साल हमें देना पड़ता है विश्यू बेंक में अंतराश्री मुद्रा कोश में फिर कभी अचानक हमें करजे की जरूरत पड़ती है और हम विशुबैंक और अंतराश्री मुद्रा कोश के पास जाते हैं कि हमें करजा दे दो तो ये दोनों संस्थाएं करजा देने के पहले कुछ शर्तें लादती हैं हमारे उपर और उन शर्तों का पालन अगर हम करेंगे तो वो दोनों करजा देंगे नई पालन करेंगे तो वो करज नहीं देते जब हम हमारा अंचदान वहां जमा करते है तब कोई शर्त नहीं है वो करते हैं लाओ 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 जमा कर दो जल्ली जल्ली दे दो जैसे ही हमारा अंचदान उनके कबजे में जाता है वो पूजी उनकी हो जाती है फिर वही पूजी हमें करजे के रूप में लेनी है जिसका ब्याज भी हम देना चाहते हैं लेकिन उस पे वो शर्तें लगाते हैं शर्तें कैसी लगाते हैं? सबसे खराब सबसे ज़्यादा अपमान जनक उधारण के लिए बताओ हमारी भारत सरकार ने 27 दिसंबर 1947 को अंतराश्री मुद्रा कोश में अपना अंशदान दिया जबकि भारत के पास पैसे नहीं थे मुद्रा कोश को दान दिया फिर उसके बाद इनको भी दिया विश्यू बेंको जबकि पैसे नहीं थे दूसरों से उधार लेकर हमने हमारा अंशदान जमा कराया फिर 1948 में जमा कराया फिर 49 में जमा कराया फिर 50 में जमा कराया फिर 50 में जमा किया फिर 52 में भी जमा किया 1952 में हमारी सरकार को करजे की जरूरत पड़ गई क्योंकि हमारी सरकार ने एक पंच वारशी की योजना बनाई पहली बार बनाई उसमें पूंजी की जरूरत थी तो हमारी सरकार ने विश्व बैंक से कहा कि हम 1947 से हमारा अंचदान जमा कर रहे हैं और अब तक हमारा अंचदान कुछ 6-7 अरफ डॉलर का हो चुका है लेहाजा हम इतना करज लेने के अधिकारी हैं तो हमको ये करज दे दिया जाए तो विश्व बैंक में का करजा तो देंगे लेकिन हमारी शर्ते मान लो आप तब हम आपको करज देंगे तो वो करज तो देते हैं लेकिन कंडिशन लगाते हैं शर्त लगाते हैं और वो शर्त क्या होती है 1952 में भारत सरकार के ऊपर विश्व बैंक और मुद्राकोश ने सबसे पहली शर्त लगाई कि भारत अपने रूपए की कीमत को गिराए अब मूलियन करे लगाई कि रूपए की कीमत गिराओ तो भारत सरकार ने पहली ही बार में डॉलर की तुल्ना में रूपए की कीमत 30 प्रतिशत घटा दी फिर क्या हुआ 1957 में फिर गए हम विश्व बैंग अंतराशी मुद्राकोश में करज मांगने के लिए क्योंकि दूसरी पंचबार्शी के योजना के लिए पैसे की जरूरत थी फिर उन्होंने हमसे का कीमत गिराओ रूपए की फिर हमने कीमत गिराई फिर 62 में हम गए फिर हमने कीमत गिराई फिर 60 में गए फिर 72 में गए फिर 77 में गए फिर 82 में गए विश्यू बैंक और मुद्राकोश के करज के दबाव में आकर रुपई की कीमत को जो गिराना शुरू किया 1952 से आज रुपई की कीमत गिर कर कितनी हो गई है आप सोचिए कभी लगबग एक रुपया एक डॉलर के बराबर था आज पचास रुपया एक डॉलर के बराबर हो गया तो मुद्राकोश और विश्यू बैंक की संदी की शर्तों में फसकर भारत का क्या नुकसान हुआ जो हमारी एक रुपई एक डॉलर के हैसियत की करेंसी थी अब वो पचास रुपई एक डॉलर के बराबर हो गई माने हम पचास गुना कीमत अपनी करेंसी की कम करा लिये हमने पचास गुना कीमत अपनी संपत्ती की घटा ली हमने पचास गुना कीमत अपने संसादनों की कम कर ली हमने पचास गुना अपनी इज़त कम कर ली पूरी दुनिया के सामने अमरीका को ताकतवर बना दिया पचास गुना जादा अमरीका का डॉलर पचास गुना कर दिया अमरीका की संपती पचास गुनी बढ़ा दी अमरीका की समरुदी पचास गुनी बढ़ा दी तो अमरीका को पचास गुना ताकतवर कर दिया हमने और अपने को 50 गुना कमजोर कर लिया हमने ऐसी खतरनाक शर्ते होती हैं विश्व बैंक और मुद्रा कोश की आप बोलेंगे जी इसमें क्या नुक्सान है मैं एक उधारंग से समझाता हूँ हम 1952 में अगर अमेरिका को एक रुपए का सामान बेचें तो हमको एक डॉलर की कमाई होती थी अब हमको अमेरिका को 50 रुपए का सामान बेचना पड़ता है तब एक डॉलर की कमाई होती है माने सामान पचास गुना ज़ादा जाता है आमंदनी हमारी उतनी ही आती है जो 1952 में आती थी माने हमारा निर्यात पचास गुना सस्ता हो गया अब इसका उल्टा सोचें अब 1952 में अगर अमेरिका से एक डॉलर का हम माल खरीदें तो एक रुपिया ही खर्च करना पड़ता था अब अमेरिका से एक डॉलर का माल खरीदना हो तो पचास रुपिया खर्च करना पड़ता है माने आयात हमारा पचास गुना महंगा हो गया निर्यात हमारा पचास गुना सस्ता हो गया और आयात निर्यात दोनों एक साथ एक एक डॉलर का करें तो सौ गुने का नुकसान हमारा पूरा का पूरा देश को हो गया आपको एक अंदाज़ा बताओं ये नुकसान कितना होता है भारत देश की सरकार कहती है कि 2008 में भारत ने जो निर्यात किया है दुनिया के देशों को वो लगबग पांच लाख करोड रुपए का है ये निर्यात पांच लाख करोड रुपए का तब है जब एक डॉलर पचास रुपए का है मान लीजिए एक डॉलर एक रुपए का होता और पांच लाख करोड का ही हम निरियात करते तो ये निरियात हमारा दो सो पचास लाख करोड का बैठता मैं आपको समझाना चाहता हूँ जो चीजें हमने अभी पांच लाख करोड रुपई की बेची हैं उनका वास्तविक मूले दो सो पचास लाख करोड है माने 200 लाक करोड की चीज़े हमने 5 लाक करोड में दे दी, कोड़ी के भाव में दे दी, देश को लुटा दिया हमने और एक साल में इस देश का 245 लाक करोड का नुकसान करा लिया हमने मुद्रा का अवमुल्यन करके इतनी बड़ी चपत और चोट इस देश को लगती है जब मुद्रा का मुल्यन होता है इसको और ठोस रूप में आपको मैं समझाता हूँ आपके समझ में आ जा ताकि आप करोड़ों लोगों को ये समझाए जब हम मुद्रा में एक डॉलर के बराबर थे एक डॉलर एक रुपया तब हम अमेरिका को कच्चा लोहा बेचें या दुनिया के किसी भी देश को कच्चा लोहा बेचें तो एक किलो कच्चा लोहा हमारा बिकता था साथ सवा साथ रुपय का क्योंकि रुपया और डॉलर बराबर था अब कच्चालोहा रेख़ा हम अमेरिका और दुनिया के देशों को बेचते हैं तो वही कच्चालोहा हमारा बिखता है 25 पैसे का जो वस्तू 1952 में हम 7 रुपई की बेच रहे थे वो वस्तू अब बिक रही है 25 पैसे की सोचो, एक किलो कच्छा लोहा बेचने में कितना बड़ा नुकसान हम उठा रहे हैं 6 रुपए 75 पैसे पर किलो एक किलो के नुकसान और 2 करोड मीट्रिक टन कच्छा लोहा हम हर साल बेचते हैं 14 15,000 करोड रुपए का नुकसान सीधे पूरे देश को होता है रुपया डॉलर के हिसाब से होता था अब वही इस्टील और लोहा खरीदना पड़ता है तो पचास रुपया डॉलर के हिसाब से होता है तो आप कल्पना करो कि जो इस्टील हम 52 में खरीदते थे और जो इस्टील 2009 में खरीदते हैं वो कीमत 50 गुनी बढ़ चुकी है आपको ह परीदना पड़ता है, इस्तील वही है, रूपया चालीस जाता है उसका, आयात करें तो घाटा, निरियात करें तो जबरजस्त घाटा, और दोनों घाटों को मिलाएं तो घाटे का घाटा, फिर इसकी पूरती करने के लिए हम विशु बैंक से करजा लाएं, और विशु बैं पिर कहें कि रुपई की कीमत कम करो, ताकि घाटा और बढ़े, फिर रुपई की कीमत कम करके करजलाएं, फिर घाटा बढ़ाएं, इसी चक्कर में पूरा देश 63 साल से पिस रहा है, इसी चक्कर में। आश्री मुद्रा कोश की संदी को एक जटके में खतम करें, और दुनिया के पचासियों देशों के साथ मिलकर इस संदी को खतम कराएं, तो इस दुश्चक्र से बाहर निकलने का रास्ता है, अन्य था तो ये देश पिस्ता ही रहेगा, पिस्ता ही रहेगा, पिस्ता ही रहेग और ये जो कहानी मैंने भारत की सुनाई ना रुपए के अवुमुलियन की ये इससे भी बड़ी दर्दनाक कहानी है अफरीकी देशों के रुपए के अवुमुलियन की अफरीकी देशों में रोडेशिया है, सोमालिया है, इथियोपिया है, छोटे-छोटे देश है, नाइजीरिया वगेरा है इन सब देशों के ऊपर तो मुद्राकोश और विश्यू बैंक का इतना कथोर डंडा चलता है कि उनकी करंसी 15,000 एक डॉलर के बराबर होती है उनकी मुद्रा की कीमत नहीं है, और वो कीमत गिराई किसने है अंतराश्री मुद्राकोश और विश्यू बैंक इन दोनों संग्स्थाओं ने मिलकर क्योंकि ये देश भी जाकर कर्ज लाते हैं और कर्ज के लिए एक ही शर्त है, वो लगाते हैं कि कीमत कम करो अपनी करंसी की तो उस चक्कर में ये देश और भी बरबाद हो रहा है माने कोई मुद्रा की कीमत ही नहीं है और वो कीमत को बिलकुल जमीन पे धराशाई कर देने का काम विश्व बैंक और मुद्रा कोश करते हैं मैं और एक उधारन देता हूँ, हमारा पडोसी देश है इंडोनेशिया इंडोनेशिया पर ये मुद्रा कोश और विश्व बैंक का ऐसा तगड़ा ढंड़ा चला कि वो इंडोनेशिया की करेंसी जो है ना रुपईया है रुपईया हमारे याँ जैसे रुपईया है ना इंडोनेशिया में रुपईया है तो एक डॉलर में एक जमाने में सत्रे रुपईया हुआ करता था विश्वेंक और मुद्राकोश ने उसको 17,000 रुपईया करा दिया एक डॉलर में और इंडोनेशिया मटिया मेट हो गया इसी चक्कर में फसके ऐसे ही लेटिन अमेरिका में एक देश है अर्जेंटीना एक है ब्राजील, एक है चिली, एक है कोस्टारिका, एक है कोलंबिया ऐसे दुनिया में सौ देश हैं जो अंतराश्री मुद्राकोश और विश्व बैंक के चक्कर में फसकर ये अंतराश्री मुद्राकोश और विश्व बैंक का शड़यंत्र सारी दुनिया में चलता है और इस पे कबजा किसका है? अमेरिका का कबजा है अंतराश्री मुद्राकोश का जो अध्यक्ष बनता है वो अमेरिका की मरजी से विश्व बैंक का जो अध्यक्ष बनता है उसका तो नियम है कि वो अमरीकी नागरीकी होना चाहिए तब ही अध्यक्ष बन सकता है अंशदान हम सब दे रहे हैं आप ध्यान दीजेगा 186 देश अपने अपने हिस्से का पैसा उसमें जमा कर रहे हैं लेकिन अध्यक्ष इन 186 देशों में से किसी का नहीं बन सकता वो सिर्फ अमेरिका का ही बनता है और अमेरिका में ही पैदा हुआ नागरिक विश्व बैंक का अध्यक्ष हो सकता है अंतराश्री मुद्राकोश का ध्यक्ष भी अमेरिका की पसंद से ही बनाया जाता है तो अमेरिका का पूरा कपजा उस पर रहता है और आपको सुनकर हैरानी होगी पिछले दस साल से अंतराश्री मुद्राकोश और विश्यू बेंक में अमेरिका अपना अंजदान जमा नहीं कर रहा है फिर भी दादागिरी उसी की चल रही है और ये दादागिरी कैसे चल रही है इन दोनों संस्थाओं में फैसला होने के लिए वोट का नियम है तो अमेरिका के पास सबसे ज़्यादा वोट है इन दोनों संस्थाओं में और वोट हैं करीब 20 प्रतिशर तो अमेरिका की दादागिरी सबसे ज़्यादा चलती है इन दोनों संस्थाओं अंशिदान सबके बराबर है और वोट अमेरिका के ज़्यादा है इसलिए अध्यक्ष अमेरिका का बनता है उपाध्यक्ष अमेरिका का बंता, सबकुछ अमेरिका के समर्थंस भी होता है और अमेरिका जैसा कहता है, ये दोनों संस्थाइं वैसे ही काम करते है एक और उधारन दूख, इन दोनों संस्थाओं में करज मांगने जाओ तो एक दूसरी शर्थ ये लगाते है इनकी दूसरी शर्ट क्या होती है जैसे भारत देश कभी विश्यू बैंक और अंतरास्वी मुद्रा कोश में करज मांगने जाएगा तो वो कहेंगे कि भारत के जितने प्राकरतिक संसादन है वो विदेशी कमपनियों को बेचो ये दूसरी शर्ट है उनकी अब प्राकरतिक स कि खदाने हैं हमारे यां कोईले की खदाने है हमारे यां सोना निकलता है जमीन के नीचे से हीरे की खदाने है पन्ने की खदाने है बॉकसाइट की खदाने है एलुमिनियम की हमारे यां तो बेच कीमती खदाने ही खदाने है भगवान ने भारत देश को जमीन के ऊपर जित वो दूसरी शर्ट लगाते हैं कि भारत की ये जो खदाने हैं कोईले की, लोहे की, हीरे की ये सब विदेशी कमपनियों को दे दो तो भारत की सरकार धड़ा-धड़ विदेशी कमपनियों के साथ समझोते करके इन खदानों को कोड़ी के भाव में बेचती रहती है आपको मालूम है इसी विशुबैंक और अंतराशी मुद्राकोश के दबाव में इस समय भारत के लोहे की जादातर खदाने विदेशी कमपनियों के हाथ में चली गई है उडिसा में, चत्तीसगड़ में, महराश्ट में, करनाटक में, और गोवा में, और जारखण में सारी खदाने विदेशी कमपनियों के हाथ में इसी तरह से सबसे बड़ी अंतराश्विय कमपनिय हैं हीरे के व्यापार में डी बियर्स उसके हाथ में हमारी हीरे की ख़दाने चली गई और अब तो प्राकरतिक संसादनों में आपको मालूम है ख़दाने तो होती है, पहाड भी होते है, जंगल भी होते है नदियां भी होती है, सरोवर होते है, तालाब होते है तो अब तो हमारी सरकारों ने विश्वेंग को और मुद्राकोश के दवाव में आकर भारत की नदियों को विदेशी कमपणियों को बेचना शुरू कर दिया है नदियां बिक रही है हमारी आपको मैं बताना चाहता हूँ जिसके प्रमान हमारे पास मौजूद है 36 गड़की एक बहुत सुंदर बहुत अच्छी नदी है शिवनात नदी वो विदेशी कमपणियों ने खरीद ली है पूरी की पूरी हम अभी तक ये मानते थे इस देश में कि पानी भगवान की दी हुई संपत्ती है सरकार की संपत्ती नहीं है लेकिन विश्वेंक और अंतराश्री मुद्रा कोश ने ये पानी को सरकार की संपत्ती बना दिया और सरकार ने उसको बेचकर विदेशी कमपणियों के हवाले करना शुरू कर दिया जंगल बिक रहे हैं विदेशी कमपनियों के नाम हमारे देश में पहाड बिक रहे हैं विदेशी कमपनियों के नाम उड़ी सामे सबसे ज़्यादा जड़ी बूटी देने वाला जो पहाड है उसका नाम है गंद मारधन परवत गंद मारदन परवत पर हजारों किसम की आईरुवेदिक जड़ी बूटियां है सारे दुनिया के विशेशक की ये बात मानते है उस पूरे गंद मारदन परवत को विदेशी कमपनियों को बेचने की तैयारी चल रही है क्योंकि विश्वबैंक और मुद्राकोश का शर्त है करजे की तो हमारे सारे संसादन विदेशियों के हाथ में चले जाएं ये शर्त होती है मुद्राकोश और विश्वबैंक की और एक तीसरी शर्त उनकी होती है कि भारत में ये जो पब्लिक सेक्टर के कारखाने होते है ना जैसे बियाची एल है भारत है वी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड है इंडियन इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड है आई एल है बियाची एल है आई एल है ऐसे भारत में दो सो चवालीस बड़े पब्लिक सेक्टर के का पर नाल के सो भानीख मुद्रा कॉष र इस विश्विन कार करें टाल सुह और चेहिस नहीं देजिक रखेएंग। बारत ने जीवन बीमा के छेतर में और सामन बीमा के छेतर में 26% पूझी निवेश कादिकार विदेशी कमपोनियों को दे दिया, अब नया कानून बनाकर उसको 49% करने जा रहे हैं, ठोड़े दिन में 74% करेंगे और एक दिन 100% कर देंगे। तो विशुबेंक और मुद्रा कोश की शर्टें ऐसी खतरनाक होती है एक तीसरी शर्ट बताता हूँ विशुबेंक और मुद्रा कोश की एक तीसरी शर्ट ये होती है कि हमारे भारत की सरकार जो बजट बनाती है और उस बजट में गरीबों के लिए जो पैसा खर्च किया जाता है जिसको सबसिडी के नाम से हम जानते हैं इसको कम करते जाओ और हर साल के गरीबों के उपर खर्चोने वाले बजट को कम करते जाओ तो सन 1991 से भारत की सरकार ने गरीबों के लिए बजट में धन कम करना शुरू कर दिया तो सिक्षा के लिए धन कम हो गया स्वास्त के लिए धन कम हो गया चिकित्सा के लिए धन कम हो गया किसानों के लिए धन कम हो गया खेती के लिए धन कम हो गया सिचाई के लिए धन कम हो गय माने भारत के आम आदमी की जरूरत हैं पूरी करने वाली जो योजनाए हैं विकास की उन सबके लिए सरकार के पास अब धनकी कमी है क्योंकि विश्वेंग और मुद्राकोश की वो शर्त है और विश्वेंग और मुद्राकोश क्या कहते हैं वो कहते हैं हर चीज का प्राइविटाइजेशन करो सिक्षा का प्राइविटाइजेशन कर दो छिकित्सा का प्राइविटाइजेशन कर दो नियाय का प्राइविटाइजेशन कर दो संसादनों का प्राइविटाइजेशन कर दो और धीरे धीरे सरकार वही कर रही है आपको मालूम है सड़कों का प्राइविटाइजेशन कैसे हो रहा है सड़कें विदेशी कमपनियों को या निजी ठेकेदारों को दी जा रही है बनाने के लिए बनाने के लिए करज की जरूरत है सरकार उसकी कमी पूरी कर रही है करजा सरकार दिलवा रही है करजा वो ठेकेदारों के नाम से वो देशी हो या विदेशी हो विड्रो किया जा रहा है सड़क बना रहे हैं सड़क बना कर उस पे टोल्टेक्स बसूल रहे हैं ददद साल के लिए, बिस बीस साल के लिए, तीस साल के लिए, चालीस चालीस साल के लिए, एक किलो मीटर का डेड़ रुपया, दो रुपया, धाई रुपय के हिसाब से टोल टैक्स बसूल रहे हैं, और सरकार उन सडकों पे चलने के लिए रोट टैक्स रलक से बसूल रहे है और कुछ सड़कें तो पूरी विदेशी कमपनियों की मिलकियत की हो गई है इस देश में वो जितना मनमाना चाहें उतना टेक्स बसून सकते हैं आप कभी जाओ मुंबई से पुने के बीच में एक सड़क बनी है जिसको एक्सप्रेस हाईवे कहते हैं उस पर देड़ सो रुपई टोल टेक्स है देड़ सो रुपई जबकि सड़क की लंबाई सौ किलो मीटर से कम है जाओ तो देड़ सो रुपई दो आओ तो देड़ सो रुपई जाओ माने सडकों की मिल की अब विदेशी कमपनियों के हाथ में चले गए बवने विदेशी कमपनियों के हाथ में जंगल विदेशी कमपनियों के हाथ में सरोबर तालाम नदियां विदेशी कमपनियों के हाथ में सारे संसाधन विदेशीों के हाथ में चले जाए ये विशुमेंग और अंतराश्वी मुद्रा कोश की शर्टे होती है ऐसी खतरनाक शर्टों के आधार पर वो करज देते हैं और हमारे जैसे गरीब देश उन से करज लेकर दुस्षक्र में फस्ते हैं और फिर जिन्दगी भर के लिए अपनी आजादी को गवा बैठते है ऐसी एक और खतरनाक संदी के बारे में बात करना चाहता हूँ हमारे देश की सरकारें कुछ अंतराश्वी संदियां कर रही हैं दूसरे देशों के साथ जिनको कहा जा रहा है Free Trade Agreement मुक्त व्यापार समझोता या मुक्त व्यापार के समझोते तो भारत और भारत के पड़ोसी देशों के साथ ये मुक्त व्यापार के समझोते हो रहे हैं भारत से थोड़ा दूरी पर रहने वाले जो देश हैं उनके साथ मुक्त व्यापार के समझोते हो रहे हैं इन मुक्त व्यापार के समझोतों की एक ही शर्थ होती है कि दूसरे देशों से आने वाला जो सामान है वो भारत में सस्ता किया जाए और बाहर से आने वाले सामान पर कस्टम ड्यूटी घटाई जाए तो जिन विदेशी सामानों उपर हमारे यां 300, 300, 400 प्रतिशत की कस्टम ड्यूटी लगती है मुक्त व्यापार के समझोते के बाद वो कस्टम ड्यूटी जीरो प्रतिशत हो जाती है शुन्नि प्रतिशत हो जाती है परिणाम क्या होता है? जब आपने मुक्त व्यापार का समझोता किया जैसे चीन के साथ हमने मुक्त व्यापार का समझोता किया एक उधारन से बताता हूँ तो उसमें चीन से आने वाले जो खिलोने हैं उस पर हमने कस्टम ड्यूटी घटा दी चीन के खिलोने बहुत सस्ते हो गए भारत में आकर धडले से बिकने लगे परिनाम हुआ कि भारत के खिलोने बनाने वाले हजारों लाकों उद्योग बंदो गए और सारे बाजार में अब चीन के खिलोने ही बिक रहे हैं ऐसे ही चीन के यहां से हमने एक समझाता कर लिया उसमें चीन के यहां से मूर्तियां आती हैं, भगवान की बनी हुई, लक्षमी और गनेश जी जो दिवाली पर हम पूछते हैं, पूछते हैं वो चीन के बने हुए हैं, और उस चीन में ना कोई लक्षमी को मानता हैं, कोई गनेश को मानता हैं, क्योंकि वो नास्तिक देश है तो वहां से लक्षमी गनेश जी हनुमान जी आते हैं और पूरी दिवाली पर सबसे ज़्यादा वही बिफते हैं फिर इसी तरह हमारे दिवाली पर छोटे बल्वों की हम जो जालर और लड़ी लगाते हैं वो चीन के बल्वों की है तो मुक्त वियापार का हमने चीन से समझोता किया चार हजार ऐसी वस्तुएं हैं जो चीन से आती है बहुत सस्ती कीमत पर जिन पर कस्टम ड्यूटी बिल्कुल थोड़ी सी जीरो परसेंट, एक परसेंट, दो परसेंट की रखते हैं और वो सस्ती सस्ती चीजें आके बादार में भर जाती है अंतिम दुष्परिनाम निकलता है कि भारत की जो कमपनियां उन चीजों को बनाती हैं उनकी महंगी हो जाती हैं वो बेच नहीं पाते हैं और हजारों लाखों छोटे उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कपास आ रही है वहां से मशिनरी के आईटम आ रहे है बहुत सारी चीज़ें आ रहे हैं इन दस देशों से परिणाम क्या है कि चार पांच जार चीज़ें आ रहे हैं उन में से कस्टम ड्यूटी लगबग शूननी के बराबर है जीरो प्रतिशत है या एक दो प्रतिशत के आसपास है बहुत सस्ती सस्ती चीज़ें आके ये बजार में भर रही है और भारत में काफी पैदा करने वाले रो रहे हैं नारियल पैदा करने वाले रो रहे हैं चाय पैदा करने वाले रो रहे हैं टेकसाईल की इंडस्री चलाने वाले लो रहे हैं, कपास पैदा करने वाले रो रहे हैं, सब लोग रो रहे हैं क्योंकि वदेशों से ये सबसे स्थी चीज़ें आ रहे हैं। और ये क्यों आ रही हैं? क्योंकि free trade agreement हो रहे हैं, मुक्त व्यापार के समझे हो रहे हैं और ये मुक्त व्यापार के समझे हैं फाशी का फंदा बन जाते हैं गलों में उन छोटे-छोटे उद्द्यूब चलाने वालों के लिए एक और ऐसी हमने कुछ संधियां की हैं अंतराश्टिय देशों से बहुत खतरनाक संधी है वो तो double taxation avoidance treaty करके एक संधी है 60 देशों के साथ हमने ये संधी कर रखी है उसमें से मौरिशस एक है और हमारे पडोसी कई देश है 60 देशों से हमारी ये संधी है double taxation avoidance treaty इसमें क्या होता है कि मौरिशस जैसे 60 देशों की कोई भी कमपनी भारत में आकर व्यापार करेगी अगर वो मौरिशस में income tax या corporate tax पे कर रही है तो भारत में उसके उपर कोई tax नहीं लगेगा ये है संधी तो परिनाम क्या होता है बहुत सारी विदेशी कमपनीया मौरिशस में जाके पहला office बना लेती है फिर वहां से भारत में घुसकर पूजी निवेश करती है और उस पूजी निवेश पर जितना मुनाफ़ा वो कमाते है एक पैसा tax दिये बिना सब लूट कर यहां से ले जाते और हर साल हमारे देश में पंदरे से बीस हजार करोड रुपए का नुकसान इस चक्कर में हो जाता है अब मौरिशस बिलकुल छोटा सा देश है लेकिन पूजी निवेश की तालिकां में आप देखेंगे तो भारत में सबसे ज़्यादा पूजी निवेश करने वाला देश मौरिशस बना हुआ है उसके पास अपने लिए कुछ खाने पीने को नहीं है स्वावलंबी देश नहीं है स्वादेश ही नहीं है पूरा अपने पैरों पे खड़ा हुआ हुआ है भारत में सबसे ज़्यादा पूजी निवेश कहां से कर रहा है बहुत सारे देशों की कमपणियां वहां आकर पूजी निवेश करके भारत में गुस रही है क्योंकि टेक्स की उनको चोरी करने का रास्ता खुला हुआ है और ऐसी संदी साथ देशों के साथ हमने कर रखी है जिसमें हर साल हजारों करोड का नुकसान उठाना पड़ता है खाली मौरिशस देश वाला अध्यन मैंने किया था पंद्रे हजार करोड का नुकसान हर साल हमको होता है मौरिशस देश के साथ ये संदी हमने कर रखी साथ और भी देश इसी तरह से मैं कहना चाहूंगा एक हमने मल्टी लेटरल ट्रीटी की हुई है दुनिया के कई देशों के साथ मिलकर जिसका नाम है डब्लू टी ओ एग्रिमेंट वर्ट्रेड और्गनाईजेशन एग्रिमेंट पहले इसको हम गेट एग्रिमेंट कहते थे आजकल इसको डब्लू टी ओ एग्रिमेंट कहते है इस एग्रिमेंट में तो इतनी खतरनाक शर्ते हैं मैं इसकी एक लाइन पढ़के सुनाता हूँ WTO agreement की पूरी copy मेरे पास है ये करीब 576 पेज का agreement है इस agreement को भारत सरकार ने 1995 में साइन किया 2005 से ये भारत में लागू हो गया इस agreement की एक line पढ़के सुनाना चाहता हूं No single element of this draft final act can be considered as agreed till the total package is agreed माने ये 576 पन्ने का जो पूरा agreement है ये पूरा का पूरा आपको मानना ही पड़ेगा इसकी एक line एक वाकी भी आप अलग नहीं कर सकते ये इसका मतलब अब इसमें 576 पेजों में अलग-अलग समझोते हैं जैसे agreement for textile है agreement for agriculture है agreement for services है agreement on patents है जिसको trips कहते हैं ऐसे इसमें 28 समझोते हैं उन सभी समझोतों की शर्ते इतनी इतनी खराब है कि देश का पूरा का पूरा आर्थिक नाश हो जाए ऐसा खतरना की agreement साइन हुआ है मैं एक दो उधारण से आपको समझाता हूँ 576 पेज का सारा agreement तो पढ़के नहीं बता पाऊंगा लेकिन इसके एक दो आर्टिकल जरूर पढ़के बताना चाहता हूँ जो बहुत खतरनाक है हमारे भारत देश में अभी तक की ये विवस्था रही है कि दवा के छेतर में क्रशी के छेतर में कोई भी नया जो आविशकार होता है तो आविशकार पर पेटेंट होता है लेकिन आविशकार का जो तरीका होता है वो पेटेंट नहीं होता तरीके को हम कहते हैं प्रोसेस और जो बन के तयार होता है उसको कहते हैं प्रोड़क्ट तो भारत में प्रोसेस का पेटेंट तो नहीं होता product का patent होता लेकिन वो आविशकारी होतो माने नया होतो अब ये जो नया agreement है WTO का वो ये कहता है कि आविशकार हो या नहो नया हो या नहो process हो या product हो सब को patent देना ही पड़ेगा और कम से कम 20 साल के लिए देना पड़ेगा अब इसमें होता क्या है कि विदेशों से कोई नई दवा आई वो नई दवा को हमने दूसरे तरीके से बना लिया और सस्ती कीमत पर हम भारत में बेच सकते हैं अब इस agreement के बाद कोई भी विदेशी दवा आती है उसकी कितनी भी सस्ती कीमत पर हम दूसरी दवा बना के नहीं बेच सकते, 20 साल तक वही कमपनी उस दबा को बेचेगी और लाखों करोडों रुपई लूटेगी ऐसा एग्रिमेंट है यह इसी तरह बीज के छेतर में हमारे यह होता था कि किसान जो बीज बनाते हैं उस पर किसी कमपनी का अधिकार नहीं हो सकता, लेकिन अब इस समझोते में बहुत साफ लिखा हुआ है कि बीज किसान का हो या कमपनी का पेटेंट के मालिक का यह अधिकार होगा ऐसी इसमें एक दो नहीं हजारों शर्थे डबलू टियो एग्रिमेंट में और ये भी हमने साइन कर लिया है थब्यान चलाना पड़ेगा और इन संदियों के मकड़ जाल को काटना पड़ेगा और भारत जैसे दुनिया के देशों को खड़ा करके इस पूरी दुनिया को इन संदियों के मकड़ जाल से मुक्त कराना पड़ेगा कुछ एक दो और महत्वपुन संदियों के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ उसके पहले एक पुरानी छोटी सी अदूरी बात को पूरा कर दू World Trade Organization की जो संदी हमने की है WTO की संदी हमने की है जिसमें मैंने Patent की बात आप से कही उस संदी में कुछ और भी खतरना के एक दो बाते हैं जो मैं आपके ध्यान में और पूरे देश के ध्यान में लाना चाहता हूँ कि अभी तक हमारे देश में ऐसा होता रहा कि कोई विदेशी कमपनी जब व्यापार करने के लिए आती है तो हम उसको विदेशी कमपनी मानके उसके साथ वेवार करते हैं और कोई भी देश में ऐसे ही वेवार होता है जब आप अपने देश के नागरिक होते हुए अपने देश में वेवार करते हैं तो एक तरह का वेवार आपके साथ होता है जब आप बाहर के नागरिक की हैसियत से आकर हमारे देश में या किसी देश में व्यापर करेंगे तो विदेशी नागरिक की हैसियत से आपके साथ विवार होता है लेकिन इस WTO Agreement में एक Agreement है Agreement for Trims उसका नाम है Trade Related Investment Measure उसका मैं एक धारा आपको पढ़के सुनाना चाहता हूँ इतनी खतरनाक है कि अभी तक मैंने कहा ना कोई विदेशी आएगा तो व्यापर करेगा हम उसको विदेशी मानेंगे और हमारे देश का नागरिक भारत में व्यापर करेगा तो उसको देशी मानेंगे स्वधेशी मानेंगे संपती की रक्षा करनी पड़ती है इतने खतरना किसमें एग्रिमेंट में इस संधी में समझोते में वाकि लिखे हुए माने विदेशी कमपनी को यह आए भारत में उसने पूझी लगाई अब वो पूरी कमपनी भारत की सरकार की नजरों में विदेशी नहीं है वो स्वदेशी कमपनी की तरह ही है और उसकी सुविधा उसका सुख सब कुछ आपको वैसे ही संदक्षित और सुरक्षित रखना पड़ेगा जैसे किसी स्वदेशी और देशी कमपनी का आप रखते हैं अब मैं इसको एक उधारण से समझाता हूँ कि मान लीजे कोई विदेशी कमपनी भारत में आई जैसे यूनियन कारबाइट नाम की एक कमपनी अमेरिका से भारत में आई उसने 3 दिसंबर 1984 की रात को भोपाल में एक बहुत बड़ा हत्या कांड किया मितायल आईसोसाइनेट नाम की गैस उसमें से रिसी और वो गैस के कारण 17,000 लोग एक रात में तड़प तड़प के मर गए देड़ लाक से जादा लोग हमेशा के लिए विकलांग हो गए दुनिया की सबसे बड़ी औद्योगिक दुरगटना वो मानी जाती है इसको एक अमेरिका की कमपनी ने किया और उस कमपनी के खिलाब भारत देश में एक अभियान चला उस अभियान के तहट कमपनी की संपत्ती जबत हुई सरकार में और अदालत न मिलके कारिवाई की वो संपत्ती लोगों में बाटी गई ये अलग बात है कि ब्रश्टा चार के कारण वो सब को बराबर नहीं मिल पाई और संपत्ती जितनी कमपनी की अइस्थाई थी उस पर ताला डाला गया कमपनी कुछ बेच कर यहां से भाग ना जाए इसके लिए व्यवस्था की गई ये हुआ लेकिन ये डबलू टी ओ एग्रीमेंट लागू होने के बाद अगर ये दुरगटना हो जाए तो बहुत अफसोस के साथ मैं आपसे कहता हूँ उस कमपनी के खिलाफ कारवाही करने में सरकार को पसीने आ जाएंगे क्योंकि उस कमपनी की संपत्ती की रक्षा ऐसे ही करनी पड़ेगी जैसे किसी देशी और कमपनी की रक्षा की जाती है और उसको वो सारी सुकसु विदाएं और नियम बना के देने पड़ेंगे जो किसी देशी आदमी के लिए किये जाते है तो बड़ी बड़ी विदेशी कमपनियां आकर बड़ी बड़ी दुरगटनाएं हमारे यां करेंगी और हम उनके खिलाफ कोई बहुत बड़ी कड़क कारिवाई नहीं कर पाएंगे ये इस WTO Agreement की शर्तों में लिखा हुआ है और एक शर्त के बारे में मैं बताना चाहता हूँ हमारे खेती और किसानों से जुड़े हुए एक Agreement के बारे में इसमें लिखा हुआ है कि भारत के किसानों को केंद्र सरकार और राजी सरकार के दौरा जो आर्थिक सहायता दी जाती है प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से इस संधी के लागू होने के बाद वो सारी सहायता बंद करनी पड़ेगी और वो सहायता बंद होने का मतलब है कि किसानों के दौरा पैदा की जाने वाली वस्तूओं का भाव अंतर राश्री बाजार भाव के हिसाब से देना पड़ेगा ज्यादा भाव आप नहीं दे सकते और किसानों के लिए रासाइने खाद और कीट नाशकों पर सरकार की जो घटोतरी की व्यवस्ता है माने कम कीमत पर उसको बिकवाने की व्यवस्ता है वो धीरे धीरे पूरी खतम करनी पड़ेगी तो किसानों को यूरिया डियेपी अब सस्ता नहीं मिल सकता किसानों को डीजल सस्ता नहीं मिल सकता किसानों को पानी सस्ता नहीं मिल सकता और उनके द्वारा पैदा की जाने वाली कपास गेहूं चावल चने का भाव जादा नहीं दिया जा सकता बले सरकार के पास पैसा हो या ना हो अंतर राश्वी बजार भाव के हिसाब से ही वो देना पड़ेगा और वो आप जादा नहीं दे पाएंगे अब हम हमारे सततर करोड किसानों की मदद नहीं कर पाएंगे सरकार की हैसियत के रूप में ये संधी के एक समझोते का हिस्सा है और इसमें एक सबसे खतरनाक वाकि मैं बाप को पढ़के सुनाना चाहता हूँ ताकि आप ये पूरे देश के लोगों को पढ़कर सुनाए इस संधी को लागू करने के लिए जो पहला अध्याय लिखा गया है उस पहले अध्याय में लिखा गया है वो ये कि आप जब इस संधी को लागू करेंगे माने भारत जैसा देश जब इस संधी को लागू करेगा तो इस संधी के हिसाफ से आपके काइदे कानून बदलने पड़ेंगे ना कि काइदे कानून के हिसाफ से ये संधी बदली जाएगे ये कितनी खतरनाक बात है आप इसका अंदाजा लगाए हमने ये संदी कर ली WTO की अब हमारे देश का कोई कानून इस संदी के खिलाफ है तो हमको वो कानून बदलना पड़ेगा ये संदी नहीं बदली जाएगी इसमें लिखा हुआ है जब तक ये पूरा का पूरा ड्राफ्ट आप सुईकार नहीं कर लेते और इसके हिसाब से आपके काईदे कानून नहीं बदल देते तब तक ये संदी लागू नहीं मानी जाएगी माने इस संदी को लागू करने के लिए भारत की सरकार को कोई भी कानून बदलना है कोई भी नियम बदलना है तो वो बदल देना बहुत जरूरी है इस संधी को बदला नहीं जा सकता अब मैं आपको उधारन से समझाता हूँ इसका कितना खतरना गंबीर परिणाम होगा उसका अंदाजा लगा ये इस संधी में एक जगे लिखा हुआ है कि भारत में जो सेवा का छेत्र है सर्विसिस का सेक्टर है वो विदेशी कमपनियों के लिए खोलना पड़ेगा और सेवा के छेत्र में क्या क्या आता है उत्पादन को छोड़कर जितनी भी गत्विदी दुनिया में चलती है वो सब सेवा छेत्र में आती है मैं आपको नाम लेके बताता हूँ ये वकालत का पेशा सेवा छेत्र में आता है ये चिकित्सा का पेशा सेवा छेत्र में आता है ये होटल मैनेजमेंट का पेशा सेवा छेत्र में आता है ये सड़क पर जाडू लगाने का काम सेवा छेत्र में आता है कैटरिंग का काम सेवा छेत्र में आता है माने हजारों तरह के काम सेवा छेत्र में आते हैं तो इस संदी में लिखा हुआ है कि सेवा के छेत्र को विदेशियों के लिए खोलना पड़ेगा माने अब विदेशी वकील आकर भारत में वकालत कर सकेंगे विदेशी डॉक्टर आकर भारत में चिकित्सा कर सकेंगे विदेशी होटल मेनेजमेंट की कमपनियां भारत में आकर व्यापार कर सकेंगी जाडू लगाने वाली विदेशी कमपनियां भारत में आकर व्यापार कर सकेंगी रेस्टोरेंट, होटल खोलने वाली विदेशी कमपनिया भारत में आ सकेंगी स्कूल, कॉलेज और विश्विद्याले खोलने वाली विदेशी कमपनिया भारत में आ सकेंगी माने सेवा के हर छेतर में विदेशी आ सकेंगे अब हम उनको रोक नहीं सकेंगे अब होने वाला क्या है? मान लीजे, इस संदी के लागू होने के बाद सेवा के छेत्र में, सिक्षा में कल्पना करिए विदेशी स्कूल आ गए, विदेशी कॉलेज आ गए, विदेशी इन्वरसिटी आ गई और यहां हरिदवार में आकर, विदेशी इन्वरसिटी ने अपनी एक शाखा खोल ली मान लीजे, केम्बरिज और आक्सवोर्ड इन्वरसिटी ने एक शाखा यहां खोल ली, हरिदवार में परिणाम क्या होगा, ज्यादा तर विद्धियारती वहीं जाके भरती हो जाएंगे और हमारे विद्धियालों में विद्धियारती नजर नहीं आएंगे दाखिले के लिए और विदेशी विद्धियाले जो खोलेंगे, वो केमपस नहीं बनाएंगे वो अपना एक आफिस खोलेंगे दस बाई दसका और यहां से कहेंगे डिग्री वांटेंगे हम आपको परिक्षा आप अपने घर में बैठके दे दो डिग्री यहां आके ले लो और आक्सवोर्ड की और केम्बरिज की डिग्री अगर हरिद्वार में मिलती है तो कौन विद्यारती नहीं जाएगा वहां लेने के लिए इसी तरह से विदेशी एड़ोकेट आएंगे वो हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करेंगे सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करेंगे और सरकार उनके लिए कानून बदलने की तैयारी कर रही है हमारे देश में वकीलों का एक कानून है इंडियन एड़ोकेट्स एक्ट ये कानून कभी बनवाया था सरदार बल्लब भाई पटेल ने बहुत महनत करके इस कानून में ये व्यवस्था की गई थी कि भारती निया व्यवस्था में विदेशी वकील आकर कभी वकालत नहीं कर सकेंगे अब उस कानून को बदलना है ये डबलू टियो की संदी कहती है अब विदेशी वकीलों के लिए दरवाजा खोलना है और विदेशी वकील आकर यहां पर बहस करेंगे प्रैक्टिस करेंगे तो यहां के मुवक्किल तो कहेंगे कि भाईया अंग्रेजी में ही सारा बहस होना है और इन विदेशियों को तो भारतवासियों से अच्छी अंग्रेजी आती है लियाजा हमारा मुकदमा तो हम इनी को दे रहे हैं तो भारतिय वकीलों के पास क्या होगा खाने पीने के लाले पड़ जाएंगे विदेशी डॉक्टर आ जाएंगे चिकित्सा करने के लिए विदेशी हॉस्पिटल आ जाएंगे विदेशी होटल आ जाएंगे हर जगे विदेशी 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 अगर च्छा जाएंगे तो आप कल्पना करिए कि 1947 में हमने जितनी मेहनत करके एक विदेशी कमपनी को भगाया अब इस WTO Agreement के बाद हजारों विदेशी कमपनिया और आ जाएंगी तो देश की आजादी तो वैसे ही चली जाएगी ऐसे खतरनाक समझोते का नाम है विश्व वियापार संगठन समझोता ऐसी और एक संदी के बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूँ यह जो WTO Agreement जैसी संदी हुई है ऐसे ही एक संदी होने की बात चल रही है भारत में अभी तक उस पर हस्ताक्षर रही किये हैं लेकिन जबरजस्ती भारत को धकेल कर उसमें हस्ताक्षर कराया जा रहा है उस संदी का नाम है N-PT Nuclear Polyphoration Pre-T इस संदी में क्या हो रहा है कि भारत से ये कहा जा रहा है कि तुम इसमें हस्ताक्षर करो भारत देश इसमें हस्ताक्षर नहीं कर रहा है क्यों नहीं कर रहा है इस संदी में ऐसी भेदभाव की व्यवस्था है कि अमरीका, जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस और चीन जैसे देशों ने जो परमाणू हतियार बना लिये हैं वो सारे हतियारों को अपना वो सुरक्षित रख सकते हैं लेकिन भारत जैसे देश इसम परमाणू हतियारों को बंद करेगा, धुस्त करेगा, खतम करेगा हमसे संदी करवाने की अपेक्षा कर रहा है अमेरिका और अमेरिका है कि भारत ये वाइदा करे कि भारत के पास जितने परमाणू बम हैं उनको वो नस्च कर देगा भारत सरकार वाइदा करे इस संदी में कि एक भी नया पर्मानु बम आप नहीं बनाएंगे और भारत सरकार ये वाइदा करे कि पर्मानु बम बनाना तो दूर की बात है पर्मानु बम के लिए परिक्षण भी नहीं कर सकेंगे आप एक भी नया अब तक जितने परिक्षण आपने किये कर लिए अब आगे एक भी नया परिक्षण आप नहीं कर सकेंगे तो भारत से ये अपेक्षा की जा रही है कि भारत अपने सारे परमाणू हत्यारों को नश्ट कर दे नया परिक्षण ना करे और नया परमाणू हत्यार ना बनाए लेकिन इसी संदी में अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन जैसे देश शामिल है और वो ये कह रहे हैं कि हमने जितने परमाणू हत्यार बनाए हैं वो हम अपनी मर्जी से सुरक्षित रखेंगे और अपनी मर्जी से चाहेंगे तो नश्ट करेंगे कोई हमें बार्द नहीं कर सकता तो एन्पिटी संदी में अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन जैसे देशों को एक अधिकार है और भारत को कहते हैं आपको ये अधिकार नहीं है तो भारत इसलिए इसमें हस्ताक्षर नहीं कर रहा है तो दुनिया के सभी देशों से भारत के ऊपर दबाव डलवाया जा रहा है कि आप इसमें हस्ताक्षर करो, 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 करो और धीरे-धीरे भारत में ऐसे लोगों को बिठाया जा रहा है परमानू उर्जा के छेतर में जो अमेरिका समर्थक है और इस संदी के समर्थक हैं और समय आने पर वो चुपचाप इसमें हस्ताक्षर कर दें अब अगर NPT में हमने हस्ताक्षर किया तो खत्रा कितना बड़ा है मैं आपको बताना चाहता हूँ भारत ने हस्ताक्षर कर दिया NPT में भारत के पास कहा जाता है कि इस समय एक सो बीस परमानू बम है तो ये सारे परमानू बम हमें नश्ट करने पड़ेंगे नया कोई बम हम बना नहीं सकेंगे और उसका परिक्षन भी नहीं कर सकेंगे कभी खुदान खासता पाकिस्तान का दिमाग फिर गया और पाकिस्तान के पास भी 70-80 परमाणूबम है, ये वेग्यानिकों ने सुईकार कर लिया है, तो किसी दिन पाकिस्तान का दिमाग फिर गया, और उसने भारत के ऊपर परमाणूबम गिरा दिया, और आप क्योंकि N-PT संदी से बंदे हुए हैं, इसलिए आप परमाणूबम ना गिरा सकते हैं, ना परिक्षन कर सकते हैं, तो हमारे तो लाकों लोग ऐसे ही मर जाएंगे, हम तो उसका जवाब भी नहीं दे पाएंगे पाकिस्तान को, और अमेरिका जबर जस्ती भारत को धकेल धकेल कर, इस N-PT की संदी में लाना चाहता है, ताकि भारत के सारे हाथ बन जाएं, और हर समय हम अमेरिका के ऊपर आधारित हो जाएं, अमेरिका के ऊपर निर्वर हो जाएं, और हर समय अमेरिका की चाकरी करें, जी हजूरी करें, अपनी सुरक्षा के लिए भी हम अमेरिका पे निर्वर हो जाएं, ये N-PT की संदी है, और एक संदी भारत से वाने के विलिए दबाव डाला जा रहा है उसका नाम है CTBT, Comprehensive Test Band Pretty, CTBT उसको शौट में कहते हैं, इस संदी में भी यही व्यवस्था है, अभी हमारे देश में क्या होता है, मैं एक छोटा सा तथ्या आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ, 1970 के पहले भारत देश में अपनी सुरक्षा करने के लिए एक भी परमाणू बम नहीं था, 1970 के पहले हमारे देश में अपनी सुरक्षा करने के लिए एक भी बेलेस्टिक मिसाइल नहीं थी, 1970 के पहले अपने देश की सुरक्षा करने के लिए हमारे पास किसी तरह की कोई तकनीकी नहीं थी 1970 के बाद कुछ वैग्यानिकों ने अपना जीजान लगा दिया इस देश को सुरक्षा के छेतर में स्वावलंबी बनाने के लिए जिन वैग्यानिकों ने अपना जीजान लगाया है इस देश की सुरक्षा को स्वावलंबी बनाने में उनमें एक डॉक्टर भावा हुआ करते थे एक डॉक्टर सेथना हुआ करते थे एक डॉक्टर आएंगर हुआ करते थे एक डॉक्टर मनमुहन हुआ करते थे और उसी करम में बढ़ते बढ़ते एक डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम हुआ करते हैं जो गौरवशाली वेग्यानिकों का एक ही उद्देश रहा, ऐसे साथ हजार वेग्यानिक हुए हैं, मैंने तो नाम लिया है तीन चारों का, साथ हजार भारत के वेग्यानिकों ने पूरी ताकत लगाकर पिछले चालीस वर्षों में इस देश को सुरक्षा के छेतर में स्वावलंबी बनाया, ह साथे तीन हजार किलो मीटर की मार करने वाली संपूर स्वादेशी बैलेस्टिक मिसाइल हमारे पास हैं, जो किसी भी देश की मदद के बिना हमने बनाई हैं, इसी तरह से हमने परमानू बं के परिक्षण किये हैं, बिना किसी की मदद के, और हमने हमारी सुरक्षा के लिए परमानू बम बनाए हैं लगबग 120 परमानू बम हैं ये सब भारतिय वैग्यानिकों के परिश्रम का फल है और उनकी स्वदेशी भावना की ताकत है ये अगर वो वैग्यानिक स्वदेशी भावना से ओत्परोत नहीं होते तो ये सारे वैग्यानिक भारत की धरती को छोड़ क पर भाग गए होते और अमेरिका और यूरोप में अच्छी नोकरियां करके अपना जीवन बिता रहे होते लेकिन इन में से एक भी वेग्यानिक भारत छोड़ कर नहीं गया एक भी वेग्यानिक ने मात्रु भूमी को छोड़ना पसंद नहीं किया कम पैसे लेकर भी इस देश की सेवा की अपमान सहन करते हुए भी इस देश की सेवा की आप जानते हैं कि इस देश में नेताओं की जितनी सम्मान और इज़त होती है उतनी वेग्यानिकों की सम्मान और इज़त इस देश में नहीं होती है फिर भी इन वेग्यानिकों ने अपमान सहते हुए अपनी में काम करते हुए विपरीत परिस्थितियों में काम करते हुए इस देश को मिसाइल उत्पादन में स्वावलंबी बनाया बम उत्पादन में स्वावलंबी बनाया हतियारों के उत्पादन में स्वावलंबी बनाया हर छेत्र में हम धीरे धीरे स्वावलंबी होते गई यह हम हमारे देश की सरकार ने एक नई मिसाइल का परिक्षन किया है जिसका नाम है धनुष और वो संपूर स्वधेशी मिसाइल है भारत के वैग्यानिकों ने नट बोल्ट से लेकर उसका पूरा इंजन तक सब कुछ यहीं बनाया है विदेशों से कुछ नहीं लाया तो मिसाइल ब अमेरिका, चीन, जापान, जर्मनी जैसे वो करते रहें उनको छूट है भारत को यह छूट नहीं है तो ऐसी भेद भावपूर्ण संदी CTBT ऐसी भेद भावपूर्ण संदी NPT इस पर भारत को जबरजस्ती हस्ताक्षर करने के लिए दबाव डाला जा रहा है अमेरिका में पिछले 50 साल में जतने राश्टरुपती आये, उरोप में पिछले 50 सालों में अलग अलग देशों के जतने राश्टरुपती और प्रधानमंतरी आये, सब ने अलग अलग तरीके से भारत पर यह दबाव डाला कि जल्दी से जल्दी भारत CTBT पर हस्ताक्षर करे और NPT पर ह अस्ताक्षर करने का मतलब ये है कि अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह विदेशियों पर निर्भर हो जाना, अपनी आत्म रक्षा के लिए अमेरिका जैसे देशों का पिछलगू हो जाना, अपने देश के विकास के लिए, हतियारों के विकास के लिए, चाहे वो परमाण हत्यार हों या नोन बिना परमाणू हत्यार हों सब तरह के हत्यार हों के विकास के लिए विदेशियों पर निर्बर हो जाना और आप जानते हैं सुरक्षा के छेत्र में आप विदेशियों पर निर्बर हो जाएं तो इससे ज़्यादा खतरनाक बात कोई नहीं होती, अन्न की सुरक्षा हो, या सीमा की सुरक्षा हो, दोनों ही इस तर पर अगर आप विदेशियों पर निर्वर हो गए, तो वो तो आपकी पूरी आजादी को ही मटिया मेट कर सकते, आप जानते हैं, पाकिस्तान से हमारे रिष्टे अच्छे नहीं हैं, और आपको ये भी मालूम है, कि अमेरिका के पाकिस्तान से बहुत अच्छे रिष्टे हैं, और आजादी के पिछले 60 वर्षों में, 63 वर्षों में, हमेशा अमेरिका ने पाकिस्तान का पक्ष लिया है, और जो पाकिस्तान लगातार चोरी करके परमानू बम बना रहा है, और बार बार पाकिस्तानियों की धंकी ये हमको मिलती रहती है कि जरूरत पढ़ने पर भारत के उपर हम ये प्रयोग कर सकते हैं उस इस्थिती में भारत अपनी आत्मरक्षा के लिए अपने उपर निर्वर ना होके अमेरिका जैसे देशों पर निर्वर हो गया और कल को अमेरिका ने ये कहना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान उनको ज़्यादा प्यारा है भारत की तुलना में तो हम तो हमारी सुरक्षा को भी गवाँ बैठेंगे हमारी सीमाएं भी हमारे हातों से चली जाएंगे 26 नवंबर हमारे देश में पाकिस्तानी आतंकवादियों का हमला हुआ था और सारी दुनिया ने वो देखा अमेरिका ने भी वो देखा लेकिन जिन पाकिस्तानी आतंकवादियों ने 26 नवंबर का भारत पर हमला करवाया और उसकी योजना बनाई, उनको पाकिस्तान में गिरफतार करके मुकदमा चलाया जाए, इसके लिए भारत सरकार अमेरिका से कह रही है, लेकिन अमेरिका इसमें कुछ नहीं कर रहा है, जिन पाकिस्तानी आतंकवादियों ने 26 नवंबर का हमला भारत में योजना बनाया, वो पाकिस्तान में जिन्दा है, खुले घूम रहे हैं, सड़कों पर नाच रहे हैं, ना पुलिस उनको गिरफतार कर रही है, ना उनके उपर मुकदमे चलाये जा रहे हैं, और अमेरिका भी इस मामले में मौन है, भारत सरकार बार बार अमेरिका के पास जाके ये कहती है, कि प बराक उबामा से बार बार ये कहा कि हमारी आप से विनम्र गुजारिश है आप दबाव डालिए पाकिस्तान पर उनकी गिरफतारी होनी चाहिए बराक उबामा ने हाँ तो बोल दिया लेकिन कारिवाही के रूप में शून काशून नहीं है हम ये देख रहे हैं क्योंकि अमेरिका के पाकिस्तान में अलग हित हैं और भारत के पाकिस्तान के साथ अलग हित हैं ऐसी इस्तिती में अगर हम हमारी पूरी सुरक्षा व्यवस्था अपने हातों से निकाल कर दूसरों के हातों में डाल दें N-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P-T-P को समझानी है और समझाने के बाद सरकार के ऊपर इसका दबाव बनाना है कि हम सरकार से ये अपील करते हैं कि करोणों भारतियन आगरिक NPD पर समझोता करने के पक्षमे नहीं है CTBT पर समझोता करने के पक्षमे नहीं तब तक नहीं है जब तक अमेरिका अपने परमानू बम न अपने नागरिकों से अपने नागरिकों को सुरक्षा दे रहा है। का दिकार दे आपको सुनकर हैरानी होगी कि हमारे भारत के पास तो मात्र 120 परमानू बम है कुल मिलाकर लेकिन अमेरिका के पास तो 24,000 हैं परमानू बम रूस के पास करीब 20,000 हैं परमानू बम बिटेन के पास, फ्रांस के पास जर्मनी के पास चाइना के पास कुल मिलाकर 12-13 अजार परमानू बं है हमारे पास तो कुल 120 है अमेरिका के पास 24 अजार है तो जिन देशों ने 24-24 अजार परमानू बं बना रखे हैं पहले उनको अपने परमानू बं नश्ट करने चाहिए तब वो दूसरों से कहने के अधिकारी हो सकते हैं कि आप अपने परमानू बं को नश्ट करो अनिता वो ये कैसे कह सकते हैं हम से कि हम अमारे परमानू बं नश्ट करें जबकि उनके पास रखे हूँ एक दिन मैंने हिसाब निकाला था कि अमेरिका चाहे तो पूरी दुनिया को 440 बार खतम कर सकता है इस बात को समझे अमरीका के पास कुल जितने परमानू बं है उतने परमानू बं का उप्योग करके दुनिया को एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार नहीं 440 बार खतम किया जा सकता इतने परमानू बम उनके पास है एक बार ये पूरी दुनिया नश्ट हो जाए फिर दुबारा बस जाए फिर वो नश्ट हो जाए फिर तीसरी बार बस जाए ऐसा 440 बार दुनिया बसे और अमेरिका उसको नश्ट कर दे इतने परमानू बम उसके पास हैं तो जिस अमेरिका लिएधा दादा गिरी गुंडा गिरी और बेइमानी करने वाला हम को कह राए कि आप एमानदार हो जाओ आप दादा गिरी मत करो गुंडा गिरी मत करो ऐसी एस्थती हमारे देश को बरदाश्त नहीं और एक समझोते के बारे मैं बात करना चाहता हूँ सारी दुनिया में गर्मी बढ़ गई है पर्यावरन का प्रदूशन बढ़ रहा है तो इस गर्मी को रोका जाए इस पर्यावरन के प्रदूशन को कम किया जाए दुनिया में गर्मी बढ़ गई है तो इसमें खत्रा किस बात का है खत्रा इस बात का है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है न तो ये जो बरफ जमी रहती है ध्रूबों पर उत्री ध्रूबों पर उसके आसपास के छेत्रों में ये बरफ पिगलने लगती है बरफ के पिगलने से नदियों में पानी बढ़ता है नदियों में पानी बढ़ने से समुद्र में पानी बढ़ता है और समुद्र में पानी का इस तर थोड़ा भी बढ़ गया तो दुनिया के पचास से जादा देश हैं जो एक जटके में डूब जाएंगे क्योंकि वो समुद्र के किनारे है हमारा एक पडोसी देश है उसका नाम है मालदूइब बिल्कुल छोटा सा देश है ठापू जैसा देश है सबसे पहले डूब जाएगा वो देश अगर समुद्र के पानी में थोड़ी भी बढ़ोत्तरी हो जाए तो और मालदूइब जैसे पचास देश रूब जाएंगे तो ये जो दुनिया के छोटे छोटे देश है ये कई वर्षों से इस बात का हल्ला मचा रहे है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है बरफ जादा पिगल रही है गलेशियर घट से चले जा रहे है नदियों में पानी बढ़ रहा है समुद्र में पानी बढ़ रहा है तो पचास देशों के अस्तित्तों को खत्रा पैदा हुआ है तो ये दुनिया के सभी देशों से अपील कर रहे है कि आप ये गर्मी बढ़ने के जो कारण है इनको रोकिए और इनको कम करिए गर्मी बढ़ने का सबसे बड़ा कारण है एक गैस जिसका नामे कार्बन डाय उकसाइड और उसकी एक सहयोगी गैस जिसका नामे कार्बन मोनो उकसाइड ये कार्बन डाय उकसाइड और कार्बन मोनो उकसाइड दो गैसें है जो सबसे ज़्यादा गर्मी बढ़ाती है तो कार्बन डायोकसाइड गैस कहां से पैदा होती है ये जितने आधुनिक सुक्सुविदाओं वाले काम हम कर रहे हैं दुनिया में ये सारे आदुनिक सुख सुविदाओं के काम कार्बन डाय ऑक्साइड कोई बढ़ा रहे हैं जैसे हम हमारे घरों में रेफ्रिजरेटर इस्तेमाल करते हैं उसके कारण सी एफसी गैसों का उत्पादन बढ़ता है वो गर्मी बढ़ती है जैसे हम गाड़ियां चलाते हैं गाड़ियां चलाने में डीजल पेटरोल जलता है उसमें से कार्बन उत्सरजन होता उसके कारण गर्मी बढ़ती है इसी तरीके से हम दुनिया में बहुत सारे एशो आराम के लिए सहर सपाटे के लिए गूमने जाते हैं जरूरत नहीं है उससे गर्मी बढ़ती है मैं अभी थोड़े दिन पहले कुछ इसका अध्यन कर रहा था तो मुझे पता चला कि अमेरिका एक ऐसा देश है किसी भी मिनट पर किसी भी एक मिनट पर अमेरिका की हवाई सीमा का अध्यन करो तो हर समय साथ हजार हवाई जाज वहां उड़ रहे होते हैं हर समय हर समय हर मिनट साथ हजार हवाई जाज अमेरिका में उड़ रहे होते हैं माने दुनिया में सबसे ज़्यादा हवाई जाज उड़ाने वाला देश इस समय अमेरिका है आपको मालूमें जब हवाई जाज उड़ना शुरू करता है जब टेक ओफ करता है तो जतनी एंधन वो जलाता है और जतनी ओर्जा को खतम करता है उतने इंधन को बचा कर लाखों काड़ीों को सालों साल चला जा सकता है एक जहाज उतना इंधन जला देता और अमेरिका में साथ हजाज एटे टाइम हरसमे उड़ रहे होते हैं तो कितना इंधन ये जलाते हैं और जितना इंधन डीजल पेटरोल और हवाई जाज में जलता है वो सभी इंधन गर्मी पैदा करता है कारवन उतसरजन बढ़ाता है तो दुनिया में एशो आराम की जितनी चीज़ें चल रही है वो सब कारवन उतसरजन बढ़ाने वाली हैं और उससे गर्मी बढ़ रही है अब कारवन उतसरजन और गर्मी बढ़ाने वाले देश हैं अमेरिका, कनाडा, जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन, स्वीडन, स्विजलेंग, बेनमार्क, नॉर्वे, जिनको अमीर देश कहा जाता है और जान पर बनके आ रही है गरीब देशों की, मालदीप एकदम गरीब देश है, मौरिशस एकदम गरीब देश है ऐसे दुनिया के पचास देश डूबने को बिलकुल तयार बैठे हैं, तो मारे जाएंगे गरीब, और मजा कर रहे हैं अमीर, और ये अमीर देश मिलकर इस बात पर सहमत नहीं हो रहे है, कि उनकी जीवन शैली को वो बदलें, जिससे कार्वन उस सरजन कम हो ये अमीर देशों की जीवन शैली का एक सबसे बड़ा खुट कर्म है, पाप कर्म है, ये मासाहरी खाना खाते हैं, बिटेन है, फ्रांस है, जर्मनी, अमेरिका है, कनाडा है, ऐसे 24 देश सबसे ज़्यादा मास खाते हैं दुनिया में, और इनके मास खाने के लिए हर साल जा साल जो जानवर ये काटते हैं, उन जानवरों को काट काट के खाते हैं, करोडों की संख्या में ये जानवरों को काट देते हैं हर साल, इन जानवरों को खिलाने के लिए अनाज पैदा करना पड़ता है, साट से सब्तर प्रतिशत अनाज पूरी दुनिया का ये जानवर खा जाता है और जानवरों को खिलाने के लिए उपियोग में लाए जाता है तब कार्बन का उत्सरजन होता है इन जानवरों के मास्कों एक गाउं से दूसरे गाउं एक जगे से दूसरी जगे ले जाता है फाल्तु में ट्रांस्पोर्टेशन होता है तब कार्बन का उत्सरजन ह पिर इस मास को हमेशा रेफ्रिजरेशन की इस्तिती में रखा जाता है तब कार्बन का उत्सरजन होता है तो इस मास के उद्योग को चलाने के लिए दुनिया में सबसे ज़्यादा कार्बन उत्सरजन होता है और फिर ये दुनिया के अमीर देशों की मौझ मस्ती और एशो आ तो ये अमीर देशों के ऊपर गरीब देशों की तरफ से ये दबाव डाला जा रहा है कि आप जल्दी से जल्दी अपनी जीवन शेली को बदलिए और ये कार्मन उस सर्जन को कम करिए ताकि गर्मी जादा ना बढ़े ताकि बरफ जादा ना पिगले ताकि हम डूबने से के लिए कि वो अपने कार्मन उस सर्जन में कोई कमी करें उल्टा ये सारे अमीर देश आपस में मिलकर गरीब देशों पे दबाव डाल रहे हैं और उनको कहरें तुम कार्मन उस सर्जन में कमी करो हम तो कमी नहीं करेंगे नहीं तो हमारा विकास बंद हो जाएगा हमारा व खरीब देशों से जवरजस्ती करवाने के लिए दबाव डाला जा रहा है। खुशी की बात ये है कि भारत देश ने साफ साफ कह दिया कि हम इस सम्मेलन की किसी संदी पर हस्ताक्षर नहीं करेंगे जब तक कि अमीर देश अपनी जिम्मेदारी तैं नहीं करते कारवन उस सर्जन में कमील आने की और पिछले सौ वर्षों में इन्होंने जो नुकसान किया है पूरी दुनिया का उसका मुआवदा देने की हरजाना देने की सौ साल में अमेरिका और अमीर देशों ने जितना नुकसान कर दिया पूरी दुनिया में कारबन पैदा करके उसका वो हर जाना भरें और आगे भविश्य में वो नहीं कारबन पैदा करेंगे इसकी गारिंटी दें तब ही भारत इसमें समझोते पर हस्ताक्षर करेगा भारत में मना कर दिया थोड़ा अच्छा हुआ हमने हिम्मत दिखाई इसी तरह की हिम्मत हर जगे दिखाने की जरूरत है परिनाम जानते हैं क्या निकला जैसे ही भारत में हिम्मत दिखाई चीन ने भी हिम्मत दिखाई चीन ने का हम भी हस्ताक्षर नहीं करेंगे ब्राजील ने हिम्मत दिखाई उन्होंने का हम भी नहीं करेंगे अर्जंटीना ने का हम भी नहीं करेंगे अब दीरे दीरे 77 देश कह रहे हैं कि अगर भारत नहीं करेगा तो हम भी नहीं करेंगे अब ये 77 देशों को मुझे लगता है कि इस समय भारत देश के नेताओं के पास ऐसा अच्छा आउसर है कि इन 77 देशों को एक जुट कर लिया जाए और इनका एक अलग से संगठन बना लिया जाए और इस संगठन की ताक्त से अमीर देशों को conten को झुकाया जाए मजबूर किया जाए और अमीर देशों से कहा जाए कि आप जिम्मेदार हैं कार्बन उत्सरजन के और पर्यावरन की गर्मी के तो पहले आप कटोती करो अपनी जीवन शैली को बदलो मास खाना बंद करो जिसके कारण सबसे ज़्यादा गर्मी बढ़ रही है अयाशी का और एशो आराम का जीवन बिताना बंद करो जिसके कारण सबसे ज़्यादा गर्मी बढ़ रही है सादगी से जीओ कम खाओ कम पीओ कम से कम में अपना जीवन चलाओ हम भारत वासी तो सारी दुनिया को ये उपदेश कर सकते हैं पर आचर जगते में बहुग कर सकते हैं खाली भोग नहीं कर सकते तो हम भारत वासी अमेरिका को और यूरोप के देशों को बता सकते हैं कि आप अपनी जीवन शाली बदलो और इसमें भोग कम करो तियाग ज़ादा करो, तब ज़ादा करो, तपस्या ज़ादा करो, साधरर तरीके से जीवन बिताओ, simple living and high thinking वाली philosophy में जाओ, साधा जीवन उच्ची बिचार की philosophy में जाओ, तो परियावरण में कार्बन उतसर जन अपने आप कम हो जाएगा गर्मी अपने आप कम हो जाएगी और दूसरे देशों के लिए भी ये आदर्श प्रस्तुत हो जाएगा तो ये विवस्था होनी चाहिए वास्तम में और इस व्यवस्था की तरफ हम सब को बढ़ना चाहिए मुझे लगता है इसी मेंसे बाकी संदियों को खतम करने का भी रास्ता निकलता है और दूसरी जो संदियां हमने कर रखी है उसके लिए भी यही सिद्धान्त हमें हमारे जीवन में लाना चाहिए और वो सिद्धान्त कैसे लाना चाहिए अब मैंने आपको एक संदि की बात की विश बैंक और अंतराश्वी मुद्रा कोश की संदि उसमें भी यही होना चाहिए कि अमीर देशों के लिए अगर विश बैंक और मुद्रा कोश कोई शर्त नहीं लगाता करजे की तो गरीब देशों पर वो शर्तें क्यों लगनी चाहिए अमीर देशों की मुद्राओं का अगर अवमुल्यन नहीं होता डॉलर का अवमुल्यन नहीं होता इस्टरलिंग पॉंड का अवमुल्यन नहीं होता यूरो डॉलर का अवमुल्यन नहीं होता तो कोई गरीब देश भी अपनी मुद्रा को नहीं घटाएगा दुनिया का व्यापार समानता के आधार पर चलाया जाएगा हमें ऐसी ही एक ध्वनी निकालनी चाहिए ये विश्व बैंक और अंतराश्री मुद्रा कोश की संदी के बारे में या तो इस संदी की शर्तों को बदलवाया जाए या इस संदी को हमेशा के लिए समाप्त किया जाए इसी तरह वर्ल्ट ट्रेड और्गनाइजेशन की जो संदी है जिसमें किसानों के लिए ये कहा गया है कि भारत की सरकारें किसानों को मदद नहीं करेंगी तो अमेरिका की सरकारें किसानों को क्यों मदद करें अगर भारत के किसानों को सबसिडी नहीं दी जा सकती WTO की शर्तों के आधार पर तो अमेरिका के किसानों को सबसिडी क्यों मिलनी चाहिए आपको मालूम है अमेरिका का किसान 100 डॉलर का उत्पादन करे तो सरकार की तरफ से 400 डॉलर की मदद मिलती है उसको यूरोप का किसान अगर 100 डॉलर का उत्पादन करे तो यूरोप की सरकारें अपने किसानों को 400 डॉलर की मदद करती है अगर अमेरिका की सरकारें यूरोप की सरकारें 100 डॉलर के उत्पादन पर 400 डॉलर किसानों की मदद कर सकती है तो भारत की सरकारें क्यों नहीं कर सकती 100 रॉपई के उत्पादन पर 400 रॉपई की मदद किसानों की हम क्यों नहीं कर सकते हम अगर मदद करें तो WTO की संदी में हम फसें अमेरिका आपने किसानों की मदद करे तो वो WTO की संदी के आदार पर क्यूं नहीं फसना चाहिए बनले संदी होती है तो बराबरी के इस तर पर होती है ये नहीं हो सकता कि एक कोई बहुत ऊंचा और एक कोई बहुत नीचा उचे और नीचे लोगों में संदियां नहीं हुआ करती संदियां हमेशा बराबर के लोगों में होती है और अगर उचे नीचे लोगों में संदिया आप करेंगे तो हमेशा नीचे वाले का शोशन होगा और उपर वाला उस शोशन से ताकतवर होता चला जाएगा तो विश्व बैंक और अंतराश्वी मुद्रा कोश की संदियों की शर्तें बदलवानी है विश्व व्यापार संगटन की संदियों की शर्तें बदलवानी है विश्व व्यापार संगटन की शर्तों में सबसे पहली शर्त ये बदलवानी है कि विश्व का व्यापार करना है, कराना है, ये हर देश का अपना संप्रबु अधिकार है, उसका सौवरिन राइट है, कोई देश की संसथ क्या कानून बनाए, क्या कानून ना बनाए, ये उस देश की संसथ का संप्रबु अधिकार है, डबलू टियो ये कैसे तै कर सकता है, कि आपको ये कानून बनाना चाहिए दूस्रा नहीं बनाना चाहिए डबलू टी ओió हमारी सरकार की सरकार नहीं हो सकता कोई सुपर गवर्मेंट वो नहीं बन सकता इसलिए ये संधी में से इस शर्त को निकलवाना चाहिए और बाकी जो शर्ते हैं देशी और विदेशी कमपनियों को एक बरावर विवार करना, देशी और विदेशी नागरिकों को एक बरावर विवार करना, दुनिया में कोई नहीं करता, तो हम कैसे कर सकते हैं, हमारे भारत के नागरिक ब्रिटेन में जाते हैं, तो उनके साथ विदेशियों का ही विवार होता है वो अपने स्वदेशी नागरिक जैसा विवार हम से नहीं करते तो हम क्यों करेंगे दूसरों के साथ तो भारत के लिए ही सारा कुछ है और दूसरों के लिए कुछ नहीं है तो ऐसी अन्याई पूर्ण पक्षप़त पूर्ण जो संधियां हैं वो WTO की हो وہ वर्ड बैंक की हो वो IMF की हो वो CTBT की हो वो Npt की हो वो चाहे कार्वन उस्सरजन की ट्रीटी हो दूनिया की कोई भी ऐसी संधी हमें منظور नहीं है जो हमारे साथ पक्षुपाद करती है और दूसरे देशों को हमारा शोशन करने का अधिकार देती है तो सारे भारत में हमें ये अभ्यान चलाना है इन अंतर राश्ट्रिय संदियों के खिलाफ पूरे देश में एक माहौल बनाना है जब तक पूरे देश में कोई माहुल नहीं बनेगा तब तक इन संदियों को संसत से हम मिरस्त नहीं कर पाएंगे आप मुझे ये तक्निकी सवाल पूछ सकते हैं कि क्या इन संदियों को रद करने का अधिकार हमारे पास है हाँ है हमारे देश की संसत को ये सारी संदियां रद करने का अधिकार है हम WTO की संदि हमारी संसद से रद कर सकते है विश्व बैंक की संदि रद कर सकते है अंतराश्री मुद्रा कोश्की कर सकते है किसी भी संदि को हमारी संसद रद कर सकती है ये संसद का सार्व भौम अधिकार है बस बात इतनी सी है कि संसद में इस विचार को लेकर पहुँचने वालों का बहुमत चाहिए बाकी संसद कुछ भी कर सकती है हमारे देश की संसद ये सभी संदियों को रद करने का अधिकार रखती है बस हमारी संसद में 350 ऐसे संसद चाहिए जो इस विचार को लेकर जाएं और इस संदियों को एक साथ रद करते चले जाएं तो आप पूछेंगे फिर दुनिया में कोई जगडा होगा क्या कुछ नहीं होगा मैं आपको कई देशों का नाम लेके बताता हूं जिनोंने इन सारी संदियों को अपनी संसद में रद किया है और वो जीवित हैं और अच्छे तरीके से सम्मान का जीवन बिता रहे हैं मैं एक देश का नाम लेके आपको कहना चाहता हूं क्यूबा नाम का एक छोटा सा देश है अमेरिका के बिलकुल नजदीक में है उसने विश्व व्यापार की संदी नहीं मानी डबलू टियो की संदी उसने नहीं मानी उसने विश्व बैंक वाली संदी भी नहीं मानी उसने अंतराश्री मुद्राकोश की संदी भी नहीं मानी CTBT को तो वो मानता ही नहीं है NPT को भी नहीं मानता है क्यूबा जैसे देश ने किसी भी अंतर राश्ट्री संदी को नहीं माना एक जटके में अपनी संसत से उनको रद किया है क्यूबा में इस समय एक राश्ट्रपती है उनका नाम है Fidel Castro पूरे देश का समर्थन उनके साथ में है और वो सालों साल से राश्ट्रपती है जब वो पहली बार राश्ट्रपती चुनकर आये लाखों करोडों लोगों ने उनको समर्थन दिया और उन्होंने इन संदियों को अपनी संसत से रद करा दिया अब क्यूबा जैसा देश इन सब संदियों को रद करा सकता है और क्यूबा जीवित है सम्मान के साथ जीवित है उनकी मुद्रा की ताकत भी बहुत बड़ी है और उनके देश की ताकत भी बहुत बड़ी है हालनकि क्यूबा दो करोड की आबादी का देश है और अमेरिका उसके बगल में 27 करोड की आवादी का देश है फिर भी 2 करोड का क्यूबा स्वादिमान के साथ और स्वादेशी के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है तो 27 करोड नागरिकों वाले अमेरिका को नाकों चने चबवा रहा है वो इतना छोटा सा देश है क्यूबा जिन्दा रह सकता है इन संदियों को रद करके तो हमारा देश भी जिन्दा रह सकता है इन संदियों को रद करके क्यूबा तो एक उधारन है ऐसे मैं दुनिया के 40 देशों का उधारन आपको दे सकता हूँ जिनोंने इन संदियों को रद किया है अपने अपने देश रुपती सद्दामुसेन को मारा गया उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि उसने बहुत सारी अंतराष्टी संदियों को माना नहीं अपने देश में खुदारी के साथ स्वाविमान के साथ उसने का कि मैं इराक को देखना चाहता हूं ना कि अमीर देशों का पिछलक गूदेश बनाना चाहता हूं तो एराक ने इन संदियों को नहीं माना है एरान ने इन संदियों को नहीं माना है ऐसे 40 देश हैं दुनिया में जिनों ने इन संदियों को नका रहा है अपनी संसत से जहांके लोगों ने इन संदियों को नका रहा है अपनी संसत से तो भारत भी नकार सकता है और भारत के बारे में तो सबसे बड़ी बात ये है कि अगर भारत जैसा देश इन संदियों के खिलाफ एक अंतराश्री अभ्यान चलाए तो 70-80 और गरीब देश भारत के साथ जुड़ जाएंगे वो भी इन संदियों से परेशान है जो गरीब हैं और मुफलिसी के शिकार है तो दुनिया के 70-80 देशों के हम नेता हो सकते हैं उनको इस संदियों के रद्द करने के लिए रास्ते बता सकते हैं फिर आप बोलेंगे हम भविश्य में विकल्प क्या दे सकते हैं विकल्प हम ये दे सकते हैं कि जो 70-80 देश इन संदियों से बाहर आएंगे वो आपस में मिलकर नई संदियां कर सकते हैं जिसमें अमेरिका को शामिल ना करें कनड़ा को सामिल ना करें यूरोप के देशों को शामिल ना करें 24 अमीर देशों को बाहर निकाल कर उमें अमीर देशों के पास संसादन नहीं है, भगवान की दी हुई कोई संपत्ती उनके पास नहीं है, फिर आप बोलेंगे वो अमीर कैसे हैं, उनके पास शरम भी नहीं है, उनके पास संसादन भी नहीं है, फिर भी वो अमीर कैसे हैं, वो सिर्फ एक चालाकी के दम पर अमी जिस दिन उनकी ये चाला की खतम हो गई वो सब के सब जमीन पर आ जाएंगे क्योंकि भगवान का दिया हुआ उनके पास कुछ नहीं है हम गरीब देश गरीब क्यों है हम गरीब देश इसलिए गरीब है कि भगवान के दिये हुए भरपूर संसाधन है भगवान के दिवे लोगों का बरपूर श्रम है लेकिन मुद्रा की कीमत नहीं है मुद्रा की ताकत नहीं है और अंतराश्री बादार में कोई भी संसाधन का विक्रे होता है वो मुद्रा के माध्यम से होता है मुद्रा जो है ना मीडियम है एक्सचेंज का कोई भी सादन खरीदें बेचें, तो मुद्रा बीच में आती है, गरीब देशों की मुद्राओं की कीमत कम है, यही उनकी सबसे बड़ी कम नसीबी है, तो गरीब देश अगर इस सच्चाई को समझ लें, कि संसादन उनके पास है, धन उनके पास है, श्रम के रूप में और ब अगवान के दिये हुए प्राकर्सिक संसादन है, तो उनको बदलने की छमता आप रखते हैं, तो आपके पास तो सब कुछ है, बस मुद्रा की कीमत में आपकी जो कमजोरी है, इस कमजोरी को आप मजबूती में बदल दो, और मजबूती में बदलने का तरीका ये है, कि जर्टों की सूची है। उसमें से मुद्रा का विवहर निकल वा दें। तो सारे गरीब देश रातो रात अमीर हो जाएंगे। और दुनिया के सारे अमीर देश रातो रात गरीब हो जाएंगे। ये सब एक जटके में होने वाला है। अब इसको करेगा कौन? एक कहावत कही चाहती है ना बिल्ली के गले में घंटी बांदेगा कौन? सबसे बड़ा प्रश्णिये खड़ा होता है. रास्ता तो हमें दिख रहा है. काम क्या करना है वो भी मालूम है. लक्ष भी हमको दिखाई दे रहा है. अब प्रश्ण उठता है कि ये साहस कौन करेगा? बार बार भारत में दुनिया के देशों को रास्ता दिखाया है. और दुनिया के देशों को एक आगे बढ़ाने के पत्पर बलाया है. बार बार भारत दुनिया के देशों का गुरू रहा है. बार बार भारत दुनिया में विश्व गुरू का इस्थान पाता रहा है बार बार भारत दुनिया की लीडर्शिप करता रहा है शांती के लिए हो या युद्ध के लिए हो हमने नेतरत्त किया है पूरी दुनिया को और हमने नेतरत्त दिया है तो आने वाले समय में भी भारत ही नेतरत तो करेगा और भारत इन 70-80 देशों को रास्ता दिखाएगा, रास्ता बताएगा अब भारत में ये काम जो करेगा वो आप सब करेंगे, हम सब करेंगे हमारा संगठन भारत स्वाविमान आपका संगठन भारत स्वाविमान हम सबका संगठन भारत स्वाविमान इसी काम को करने के लिए प्रतिबद है कि अपने देश की मुद्रा की ताकत हमको बढ़ानी है और हमारे जैसे गरीब देशों के मुद्राओं की ताकब भी हमको बढ़वानी है और विश्वेंक और मुद्राकोस की शर्तों को बदलवाना है डबलूटियो की संदी को बदलवाना है CTBT, NPT या कार्बन उत्सर्जन की संदियों को पक्षित पात पूर्ण नहीं रखना है उनको समानता के विवार पर आधारित बनवाना है ये सब काम करना है भारत स्वाबिमान इसमें अगवाई ले चुका है लीडर्शिप हमारे हाथ में है बिल्ली के गले में हम घंटी बाढ़ेंगे और सारी दुनिया को हम ये रास्ता दिखाएंगे और ईश्वर हमको रास्ता दिखाएगा परमपिता परमात्मा हमको मदद करेगा इसका हमें पूरा विश्वास है क्योंकि हम सबते पत पर चल रहे हैं हम साधना के पत पर चल रहे हैं दूसरों के दुखों को उतनी ही सम्वेदन शीलता से हम महसूस कर रहे हैं जैसे वो देश महसूस करते हैं मुद्रा की कीमत कम होने का दर्द क्या होता है ये इंडोनेशिया वाले जितना जानते हैं उतना हम जानते हैं अफरी की देश जितना जानते हैं, हम जानते हैं, एशिया के देश जितना जानते हैं, हम जानते हैं, तो हमारा दर्द उनके दर्द जैसा है, हमारी पीड़ा उनकी पीड़ा जैसी है, हमारा दुख उनके दुख जैसा है, तो हमारा तो एक ही निवेदन है, कि दुनिया के सब देश एक साथ मिलकर इकटे हो भारत के साथ और भारत के लोग इकटे हो भारत स्वाबिमान के साथ तो ये भारत स्वाबिमान अगवाई करेगा और सारे विश्व को इन अंतर राश्री संदियों के मकरजाल से मुप्त कराने में सफल होगा इस भावना के साथ आप सभी का हमारी जय हो, बहुत बहुत धन्यवाद.